चलिए NEURAL CONTROL AND COORDINATION देखते हैं। तो जो हमारी बॉडी होती है, है ना, इसमें इतने सारे ऑर्गन्स हैं, वॉलेंट्री है, इनवॉलेंट्री है, मसल्स हैं, इंटरनल ऑर्गन्स हैं, ठीक है। ये सबको कंट्रोल जो होता है पूरा एंड टू एंड, मतलब सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हर एक को सेंस करना, है ना, उसको वॉलेंट्री या इनवॉलेंट्री तरीके से, मतलब हम जानते हो या ना जानते हो फिर भी वो कंट्रोल होता है, ठीक है, समझ आ रहा है। मतलब हम नहीं भी जानते फिर भी चीज़ें कंट्रोल होती है हमारे ब्रेन के द्वारा। हम खाना खाते तो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है, हार्ट रेट बढ़ जाना, कम हो जाना, है ना, ये सब क्या है हम नहीं जानते फिर भी वो अपने आप होना स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारी चीज़ें हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के सर के बाल से लेकर के पैर के नाखून तक पूरे बॉडी का कंट्रोल जो रहता है वो NERVOUS SYSTEM के थ्रू किया जाता है, ठीक है। तो NERVOUS SYSTEM में क्या होता है, पहली चीज तो ये क्या करता है ये समझ गए अपन, होता क्या क्या है। तो देखेंगे तो जो हमारा NERVOUS SYSTEM होता है, जो हमारा NERVOUS SYSTEM होता है ये दो पार्ट में डिवाइडेड है। कैसे, क्या क्या, CENTRAL NERVOUS SYSTEM और पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM, ठीक है। CENTRAL NERVOUS SYSTEM और पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM। अब <clears throat> CENTRAL NERVOUS SYSTEM में क्या क्या आएगा बेटा, हाँ, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। बट ऐसा सारे ऑर्गेनिज्म में नहीं है, ऐसा सारे ऑर्गेनिज्म में नहीं है। मतलब क्या है, brain, spinal cord and other जो न्यूरल स्ट्रक्चर्स होते हैं वो सारे ऑर्गन्स में नहीं पाए जाते हैं। बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में बहुत ही सिंपल तरीके से पाया जाता है, ना ब्रेन होता है ना स्पाइनल कॉर्ड होता है, ठीक है, समझ आ रहा है। जैसे कि जो लोअर इनवर्टिब्रेट्स है उनमें न्यूरल सिस्टम बस न्यूरॉन्स की ब्रांचेस होते हैं, है ना, चीज़ों को सेंस करने के लिए होता है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल पावर नहीं होता उनके में, है ना, समझ आ रहा बात। फिर जैसे जैसे लोअर ऑर्गेनिज्म से लाइक इनवर्टिब्रेट्स, जैसे जैसे उनका, अ, विकास होते जाता है, है ना, इवोल्यूशन होते जाता है, धीरे धीरे उनमें वॉलेंट्री कंट्रोल्स बढ़ते जाता है, ठीक है। तो एक्चुअल में जो ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर जो डेवलप होता है वो आर्थ्रोपोड से चालू होता है, इंसेक्ट्स में, है ना, ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर्स। उससे पहले अगर हम देखें तो ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर नहीं बना रहता है, लेकिन आर्थ्रोपोड या इंसेक्ट में भी हम देखेंगे तो पूरा बहुत सही तरीके से जो ब्रेन होता है वो डेवलप्ड नहीं होता, ब्रेन लाइक होता है, ठीक है। जैसे कि इंसेक्ट की अगर हम बात करें तो कॉकरोच के हेड को अगर काट दें तो भी वो चल फिर सकता है, है ना, कुछ समय तक जीवित रह सकता है। इसका कारण ये है क्योंकि उसका जो ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा पूरे बॉडी को कंट्रोल नहीं करता है, बहुत लिमिटेड कंट्रोल उस ब्रेन के हाथ में होता है। समझ आ रहा बात? ठीक है, इसका ये भी मतलब है कि उसका जो ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर है ये ब्रेन के जैसा है बट पूरा ब्रेन नहीं है, है ना, जो कि पूरे बॉडी को कंट्रोल करे। जैसे कि अगर ह्यूमन में बात करें तो ब्रेन अगर थोड़ा सा भी कनेक्शन लॉस होता है तो बॉडी में कोई भी एक्टिविटी नहीं होने वाली। ठीक है, ब्रेन का कनेक्शन अगर लॉस हुआ, ब्रेन का कनेक्शन अगर बॉडी से अगर उसका कनेक्शन कटा, मतलब इस, आप ब्रेन को काट दो, ब्रेन को हटा दो, तो बॉडी का पूरा का पूरा कंट्रोल लॉस हो जाएगा। समझ आ रहा बात? ठीक है, तो ये क्या है, ये पूरा कंट्रोल ब्रेन करके रख रहा है। ये सिर्फ हायर ऑर्गेनिजम्स में होता है, जैसे कि वर्टिब्रेट्स में। तो इनवर्टिब्रेट्स में आपको कुछ लोअर टू हायर ऑर्गेनिजम्स में हमको ब्रेन लाइक दिखेगा, नर्वस सिस्टम ठीक है, अरेंज है, बट बहुत ज़्यादा एडवांस नहीं होता है। ठीक है, हाँ, इनवर्टिब्रेट में भी आर्थ्रोपोड या इंसेक्ट से ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर्स बनना चालू हो जाते हैं, और मोलस्का के स्पेशली अगर आप ऑक्टोपस वगैरह में देखोगे तो ठीक ठाक ब्रेन पाया जाता है। ठीक है, बट बहुत ही एडवांस नहीं है ना। तो advance brain and neural system actual में आपको मिलेगा वर्टिब्रेट्स से। समझ आ रहा बात क्या बोल रहा हूँ? ठीक है, तो इसको समझना है आपने को, इवोल्यूशन है ये। तो वर्टिब्रेट से चालू होता है और सबसे एडवांस्ड जो ब्रेन और न्यूरल सिस्टम जो डेवलप्ड होता है वो इस दुनिया के सबसे इवॉल्व ऑर्गेनिज्म में होता है, लाइक ह्यूमंस है। समझ आ रहा बात है ना? आप लोगों को है ना कॉन्फिडेंस की आप लोगों का विकास मतलब ब्रेन जो है वो हाईली एडवांस है। आप लोगों को मालूम है कि नहीं मालूम है? नहीं मालूम है आप लोगों को। आप लोग अभी भी समझ रहे हो कि हमारा ऑक्टोपस टाइप का है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एडवांस नहीं है, बट आप सभी का ब्रेन इस दुनिया के सारे ऑर्गेनिज्म से हाईली एडवांस्ड फॉर्म में आपका ब्रेन आपके पास है। ठीक है, समझ आ रहा? बट आप लोगों को ही नहीं पता, नहीं पता है तभी तो मार्क्स नहीं आ पाते हैं। आप लोगों को नहीं पता इसीलिए आप लोगों के नंबर नहीं आते हैं टेस्ट में। अगर आप लोगों को मालूम होता है कि आपके पास इस दुनिया का, इस पूरी दुनिया में सबसे खतरनाक हथियार है आपके पास। देखो यार, सीधी सी बात है कि क्यों हम ब्लू व्हेल को नचा पाते हैं, हम डॉल्फिन को नचा पाते हैं, शेर को एक पतले से डंडे से कंट्रोल कर पाते हैं, इवन डंडा भी नहीं होगा तो भी हम शेर को कंट्रोल कर लेते हैं, हम हाथी को बस पतली सी रस्सी से लेके अपने पीछे पीछे घुमा पाते हैं। उनके पास ताकत की कमी नहीं है, है ना। बैल इतना बड़ा बड़ा सींग होता है, एक बार ऐसे किए तो पूरा आर पार हो जाएगा।
से किए बैल तो समझ आ रहा बात। उनके पास इतने खतरनाक खतरनाक वेपन्स होते हैं, शेर के पास जो पंजा होता है वो एकदम, समझ आ रहा बात, जो उसके क्लॉज होते हैं वो काफी खतरनाक होते हैं, नाखून निकल सकते हैं बाहर, गड़ा सकते हैं, पूरा फाड़ देते हैं वो लोग, इतने खतरनाक हथियार, दांत इतने खतरनाक। इंसान के पास क्या है? पतला दुबला शरीर, अब किसी किसी का थोड़ा हेल्दी है वो अलग बात है, छोटा सा शरीर, ना खतरनाक सींग है हमारे पास, ना ही बड़े बड़े नाखून है, होते भी तो हम काट देते हैं, ठीक है, कई लोग नहीं काटते हैं नेल पॉलिश के लिए, अलग बात है, है ना, ना ही बड़े बड़े दांत है हमारे पास। तो हमारे पास ऐसा क्या है कि हम इस पूरी दुनिया पे कंट्रोल किए हुए हैं? समझ आ रहा बात? एक ही चीज है, हमारा ब्रेन। तो इस चीज को आपको समझना है कि आपका जो ब्रेन है इस दुनिया में सबसे एडवांस है, और इसके, इसकी ताकत के सामने इस दुनिया की कोई ताकत, कोई भी ताकत इसके ताकत के सामने छोटी ही है। तो हमारे पास जो NERVOUS SYSTEM है उसमें सबसे खतरनाक, सबसे सुंदर एक ऑर्गन है ब्रेन, ठीक है। उसका करीबी दोस्त है स्पाइनल कॉर्ड, और उसके कुछ छोटे-मोटे मित्र हैं जो उसके काम करते रहते हैं, कर्मचारी, that is peripheral NERVOUS SYSTEM। तो पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM जो होता है वो कितने कैटेगरी का होता है? दो। क्या क्या? एक ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम और एक सोमैटिक न्यूरल सिस्टम, ठीक है। तो इसको अपन देख लेते हैं, ये क्या है? पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM। न्यू बच्चे मेरी राइटिंग नहीं समझ आएगी तो पूछ लेना, ठीक है। और ये क्या है? सोमैटिक न्यूरल सिस्टम। ये क्या है बेटा? ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम। चलिए, तो इधर की हम बात करते हैं और इधर की बात करते हैं, तो ये दोनों में क्या अंतर होता है इसको समझेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारा ब्रेन है, ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, ये ब्रेन है, ये स्पाइनल कॉर्ड है। अब ये तो हो गया हमारा क्या, CENTRAL NERVOUS SYSTEM। तो CENTRAL NERVOUS SYSTEM का काम होता है बेटा कोई भी चीज को सेंस करना। एक्चुअल में सेंस करना नहीं होता है, कोई भी सेंस है तो वो CENTRAL NERVOUS SYSTEM तक आएगा, उस सेंस का रिस्पॉन्स CENTRAL NERVOUS SYSTEM जो रहता है वो सेंड करेगा।
सॉरी, तो जो भी सेंस इसके पास आ रहा है सराउंडिंग मीडियम से, जैसे कि अभी ठंड बढ़ गई है तो आप लोग जब आ रहे होंगे तो कई लोग स्वेटर जैकेट, मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं स्वेटर जैकेट पहन के नहीं आए होंगे, तो आप लोगों को गाड़ी में थोड़ा सा ठंड लग रहा होगा, ठीक है। तो ये ठंड जो रहता है ये सेंस कैसे हो रहा है बेटा, ये हमारे बॉडी के स्किन में, हमारे बॉडी के स्किन में रिसेप्टार्स लगे हुए हैं, सेंसर्स लगे हुए हैं। ये सेंसर्स आउटर एनवायरनमेंट को सेंस करते हैं और सेंस करने के बाद वो सिग्नल को भेजते हैं हमारे CENTRAL NERVOUS SYSTEM में। CENTRAL NERVOUS SYSTEM में भेजेंगे कैसे, ठीक है। तो जो सेंस होता है वो अब जनरली जो सेंस कर रहा है, सेंस कर रहा है, है ना, ये रिसेप्टार कहाँ पर होगा, स्किन में होगा। तो स्किन से उसको जाना कहाँ तक के है, ब्रेन तक जाना है। तो उसके रास्ते कैसे होंगे भाई, फॉर एग्जांपल ये स्किन है, ये हमारी बॉडी का स्किन है, ठीक है। ये क्या है भाई, स्किन है। तो स्किन में क्या है ऐसा, रिसेप्टार्स है। ये क्या है बेटा, रिसेप्टार, ठीक है, रिसेप्टार्स, रिसेप्टार्स फॉर कोल्ड, ठीक है, ठंड के लिए रिसेप्टार है। तो ये रिसेप्टार जो रहता है वो क्या करेगा, किसी भी, जैसे ठंड है तो ये रिसेप्टार एक्टिवेट होगा और यहाँ से वो सिग्नल सेंड करेगा, यहाँ से ये सिग्नल सेंड करेगा ऐसा। अब डायरेक्टली ब्रेन तक नहीं जा पाएगा तो इसको एक ब्रेन तक जाने के रास्ते में इसको पहले जाना पड़ेगा, दैट इज स्पाइनल कॉर्ड में। तो ये जो सेंस है, है ना, sense of cold, sense of cold, तो ये सेंस ऑफ कोल्ड इस रिसेप्टार से होते हुए ऐसा एक सिस्टम के थ्रू कहाँ तक जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड से फिर वो जाएगा हमारे ब्रेन तक के जाएगा। समझ आ रहा बात, ठीक है। तो अब जैसे ठंडी लग रही है तो हमको गर्मी चाहिए, अब हम स्वेटर नहीं रखे हैं तो क्या करेंगे सर, आग जलाएँगे। तो अब गाड़ी रोक के थोड़ी ना आग जलाना चालू कर दोगे, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, बॉडी का भी तो एक मैकेनिज्म होता है, क्योंकि हमारी बॉडी तब से बनी है जब आग नहीं बना था, मतलब आग तो पहले से था बट हमने आग क्रिएट नहीं किया था, हम आग जलाना सीखे नहीं थे, तब से हमारी बॉडी ऐसी है, इवॉल्व हो चुकी है ह्यूमन बॉडी। समझ आ रहा बात, ठीक है। तो अब क्या करेगा बॉडी, अभी तो हम स्वेटर पहन लेते हैं, पहले तो हमारे पास कपड़े भी नहीं हुआ करते थे, मतलब आदि मानव के जमाने में तो हम, है ना। तो बॉडी कैसे बेटा अपने आप को गर्म रख पाएगा, तो शिवरिंग के थ्रू, समझ आ रहा, कांपेंगे, कांपेंगे तो क्या होगा, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा। आपको मालूम है मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो एटीपी बर्न होता है, हीट रिलीज होता है, और वो हीट अगर ज्यादा एटीपी बर्न होगा, ज्यादा मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा तो ज्यादा एटीपी बर्न होगा, ज्यादा हीट रिलीज होगा और हमारी बॉडी गर्म होना चालू हो जाएगी। समझ आ रहा है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, है ना। तो ऐसे हम क्या करते हैं, बॉडी टेम्परेचर को रेस करते हैं, बढ़ाते हैं। तो भैया मसल कॉन्ट्रैक्शन कैसे होगा, क्या आप करते हो?
जबरदस्ती थोड़ी ना ऐसे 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 पूरे बॉडी का थोड़ी ना हम लोग एक्सरसाइज चालू कर देते हैं, नहीं, वो तो ऑटोमेटिक होता है ना शिवरिंग। तो ये ऑटोमेटिक एक्चुअल में होता नहीं है, वो ब्रेन के द्वारा होता है, ठीक है। तो इसको समझना छोटा सा एक, अ, मैकेनिज्म है। तो अब ये ब्रेन क्या करेगा बेटा, ये एक सिग्नल भेजेगा हमारे मसल्स तक, एम स्लैश ई मतलब मसल्स तक के। तो ये ब्रेन डायरेक्टली ना भेज के क्या करेगा, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू जाएगा। क्यों? क्योंकि ब्रेन से अगर हम पैर के मसल्स तक के सिग्नल भेजना चाहेंगे तो इसकी दूरी काफी लंबी हो जाएगी। तो इसीलिए एक इंटरकनेक्टिंग पाथवे होता है पूरे बॉडी के ऑर्गन्स और ब्रेन के बीच में, दैट इज स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। ये भी कुछ कुछ चीजें कंट्रोल करता है जिसको हम बाद में देखेंगे। तो अब ब्रेन से सिग्नल आया, सिग्नल आया ऐसा मसल्स तक के, समझ आया बात। तो कुल मिलाकर के चीजों को पूरा इंटरप्रेट कौन कर रहा है, कौन समझ रहा है कि क्या हो रहा है, ब्रेन, ठीक है। कौन उसको रेगुलेट कर रहा है, तो ब्रेन। बट इसमें जो स्पाइनल कॉर्ड है ये काफी बड़ा रोल प्ले कर रहा है, समझ आ रहा बात। यहीं से ब्रेन तक कोई भी चीज जाएगा और ब्रेन से यहीं तक, यहीं से चीजें आएँगी। जैसे हम देख सकते हैं ब्रेन से सिग्नल आया स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए वो मसल्स में आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गए भैया, ये दोनों इसीलिए CENTRAL NERVOUS SYSTEM है, क्योंकि कुछ भी सिग्नल जाना है तो इसी दोनों में जाएगा, डायरेक्टली भी जा सकता है। जैसे यहाँ पर हमारा आँख है, जैसे ये हमारी आँखें हैं, ठीक है। तो मैं अगर कोई चीज या आप लोग कोई चीज देख रहे हो तो उसका सिग्नल डायरेक्टली ब्रेन में जाएगा, ना कि स्पाइनल कॉर्ड में, ठीक है। सबसे इजीएस्ट पाथवे के थ्रू ज्यादा, अ, ले जाया जाता है सिग्नल को। और जैसे हम अब अगर मैं आई बॉल को ऐसे ऊपर कर रहा हूँ तो ये ब्रेन से ही सिग्नल आ रहा है आँखों के मसल्स को, तो ये सिग्नल आ रहा है ब्रेन से यहाँ तक। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक चीज तो क्लियरली देख लिया कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जरूर चीजों को सेंस करेंगे, इंटरप्रिटेट करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, कोऑर्डिनेट करेंगे, बट इनको ये सारी चीजों को करने के लिए कुछ कर्मचारियों की जरूरत होती है जो कि बॉडी के हर एक हिस्से तक पहुँच सके या हर एक हिस्से में पहले से लोकेटेड हो और वहाँ से कोई सिग्नल को ला सके। तो ये जो आप देख रहे हो, ये जो ब्लू कलर की जो लाइन है, है ना, ये जो लाइन है कलरफुल, अच्छा पर सॉरी मेरे को क्या कलर ब्लाइंडनेस है, हाँ हाँ, तो ये जो आप देख सकते हो कलरफुल, वाइट को छोड़ के जो भी कलरफुल लाइंस हैं, ये सब क्या है बेटा, ये सब एक दूसरे टाइप के न्यूरल सिस्टम में आता है, that is peripheral neural system. समझ आ रहा है बात, पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम क्या होता है और CENTRAL NERVOUS SYSTEM क्या होता है। तो CENTRAL NERVOUS SYSTEM कुल मिलाकर के वो सीपीयू के जैसे होता है, जो आपके पास जैसे कंप्यूटर जो होता है ना, वो सीपीयू है। तो हर एक इंफॉर्मेशन वहीं जानी है और हर एक इंफॉर्मेशन वहीं से आनी है। तो जाती कैसे है, कीबोर्ड से, माउस से। आती कैसे है, स्क्रीन पे, स्क्रीन पे जाएगा, ठीक है। आप कोई भी रिस्पॉन्स भेज रहे हो सीपीयू तक के, कैसे भेजते हो, कीबोर्ड या माउस से। वो कनेक्टेड होता है सीपीयू से, और सीपीयू कनेक्टेड होता है मॉनिटर से, जिसका रेस्पॉन्स आप देखते हो। समझ आया? क्लियर हो रहा है? तो वैसे ही ये जो सीपीयू का वायर है, सॉरी, ये जो कीबोर्ड का वायर है और ये जो माउस का वायर है, ये जो मॉनिटर तक जाने का वायर है, ये सब जो वायरिंग सिस्टम बना हुआ है जो सीपीयू से जुड़ा हुआ होता है, है ना, वैसे ही वायरिंग सिस्टम होता है जो कि सीएनएस से जुड़ा हुआ रहता है। उस पूरे वायरिंग सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? पेरिफेरल। इसीलिए इसको पेरिफेरल बोलते हैं। सीएनएस से जुड़ा हुआ पूरा सराउंडिंग में एक न्यूरल सिस्टम है, that is peripheral nervous system. अब पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM जो होता है वो दो तरीके से होता है। क्या क्या हम लोगों ने देखा, एक ऑटोनॉमिक और एक सोमैटिक NEURAL SYSTEM। अब मैंने जैसे आपको बताया कि भाई हर चीज को कंट्रोल करता है हमारा ब्रेन, हमको पता हो या ना हो। कुछ चीजें हमको पता होती है, जैसे मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं हाथ को ऐसे ऊपर कर रहा हूँ, मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और मुझे मालूम है कि क्या हो रहा है। लेकिन अगर मैं अगर कुछ सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करके आया हूँ तो मुझे नहीं पता कि अब अंदर क्या हो रहा है, समझ आ रहा है, लेकिन ब्रेन उसको कंट्रोल कर रहा है। मैंने खाना खाया, वो धीरे धीरे नीचे उतर रहा है, स्टमक से फिर धीरे धीरे स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। कभी आपको पता चलता है कि ऐसा हो रहा है? नहीं। कभी ऐसा फील हुआ है कि रुक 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 अभी गया लार्ज इंटेस्टाइन में गया, अब हो गया डाइजेशन में, हाँ बता कुछ खाने चलना है क्या, ठीक है डाइजेशन हो गया है, अपन सुबह जो खाए थे उसका नहीं पता चलता है। लेकिन ये सब ब्रेन के द्वारा ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता है। आप सांस लेते हो, लेते हो, ठीक है, सोचते हैं क्या हम? नहीं सोचते, ये ऑटोमेटिक कंट्रोल हो रहा है। तो ये सब क्या है बेटा, ऑटोमेटिक कंट्रोल जो होता है, इसके लिए भी एक अलग से न्यूरल सिस्टम होता है, that is autonomic NEURAL SYSTEM। समझ आ रहा बात? तो जितना भी, जितना भी ऑटोमेटिक कंट्रोल होता है बॉडी का, उसको कौन कंट्रोल करता है? ऑटोनॉमिक NEURAL SYSTEM। तो ये होता क्या है एक प्रकार से भाई, ये ठीक वैसे ही है जैसे ये जो पंखा और ट्यूबलाइट तक के जो करंट लेके आ रहा है वो क्या है? वायर है, बिजली का वायर है। और वायर किससे बनता है? बहुत सारे पतले पतले थ्रेड से बनता है, होता है ना, एक मेटेलिक थ्रेड से बनता है ना, चाहे वो एल्यूमिनियम का हो चाहे कॉपर का हो। कभी देखे हो वायर को छील विल के, कभी देखे हो? बहुत सारे पतले पतले कॉपर के थ्रेड्स होते हैं, समझ आ रहा बात? तो उससे बना है। वैसे ही, वैसे ही ये जो पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM होता है, ये पूरा का पूरा किससे बनता है? नर्व्स से। तो ये एक प्रकार का वायर है, जैसे कि स्विच बोर्ड होता है और ये पंखा होता है। तो स्विच बोर्ड एक क्या है बेटा? रिसेप्टार है। आपने वहाँ पर चीजों को क्या किया है, जैसे भाई बटन को दबा रहे हैं तो उसने वो सेंस किया और वो करंट को भेजा पंखे तक के, तो पंखा चालू हो गया या बंद हो गया। लेकिन ये गया कैसे पंखे तक के? वायर के थ्रू। वैसे ही रिसेप्टार में कोई भी चीज सेंस होगा वो जाएगा एक वायर के थ्रू।
सीएनएस में, और वायर के थ्रू ही सीएनएस से वापस आएगा। तो ये एक प्रकार से वायर के रूप में होता है, दैट इज नर्व्स। समझ आ रहा बात? तो नर्व जो होता है वो एक्चुअल में दो टाइप का होता है। नर्व जो होता है ये दो टाइप का होता है, क्या क्या? एक अफरेंट नर्व, एक अफरेंट नर्व और एक इफरेंट नर्व। ये वर्ड और कहीं पढ़े हैं आप लोग? कहाँ पढ़े हो? हाँ, मुझे नहीं समझ आया आप लोग क्या क्या बोले, बट ठीक है, हाँ सही बोले होगे, हम पढ़ चुके हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो अफरेंट जो होता है, ठीक है, ये किस टाइप का नर्व होता है जो सिग्नल को लेके जा रहा है? ये अफरेंट है, दिख रहा है ये, it is a afferent nerve. Efferent क्या होता है? जो सीएनएस से सिग्नल को लेके आता है, कहां तक के? इफेक्टार ऑर्गन तक के, जहां उसका एक्शन होना है। तो ये जो दिख रहा है ये क्या है? इफरेंट नर्व, ठीक है। तो अफरेंट को आप लोग सेंसरी नर्व भी बोल सकते हो और इफरेंट को मोटोर। समझ आया? ठीक है, क्लियर हो रहा है? इतना आसान है। चलो, तो अब जैसे कि मैंने बताया कि भाई सिग्नल ब्रेन से या स्पाइनल कॉर्ड से आएगा तो मेरे कंट्रोल वाला भी सिग्नल आएगा और जो मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूं वो भी सिग्नल आएगा। जैसे कि हार्ट बीट कम ज़्यादा करना है, रेस्पिरेशन कम ज़्यादा करना है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है, समझ आ रहा बात? ठीक है, तो जो भी मूवमेंट है, यूरिनरी जो ब्लैडर है उस पर सिग्नल जा रहा है ताकि यूरिन आउट हो, ये सारा का सारा क्या है? इनवॉलेंट्री सिग्नल है। तो इन सारे के सारे इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल कौन करेगा? Autonomic nervous system. That is, इसको आप ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम भी बोल सकते हो। समझ आ रहा है? ठीक है, लेकिन हमारे पास वॉलेंट्री एक्शन के लिए भी नर्व्स होने चाहिए, वॉलेंट्री एक्शन के लिए भी तो होने चाहिए ना भाई। जैसे मैं बात कर रहा हूँ, हैंड रेस कर पा रहा हूँ, तो उसके लिए कौन है? तो सोमैटिक न्यूरल सिस्टम। तो एक छोटा सा आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि ऑटोनोमिक NEURAL SYSTEM जो होता है ये क्या करता है बेटा? इट कंट्रोल्स क्या? कंट्रोल्स इनवॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री एक्शन और विसरल ऑर्गन। ठीक है, विसरल ऑर्गन को ये कंट्रोल करता है या रेगुलेट करता है। और ये क्या करेगा? हाँ, इसका जो सिग्नल है वो कहाँ जाएगा? हाँ, इट कंट्रोल्स, हाँ, वॉलेंट्री और स्केलेटल मसल। क्लियर है? अब ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में कई चीजें होती है, कुछ चीजें बढ़ती हैं, कुछ चीजें कम होती है, है ना?
अब जैसे जो ऑटोनॉमिक NERVOUS SYSTEM है, ऑटोनॉमिक NERVOUS SYSTEM है, इसमें कुछ चीजें जैसे कि फॉर एग्जांपल कभी-कभी हम डर जाते हैं या ओवर एक्साइट हो जाते हैं तो हमारा हार्ट बीट बढ़ जाता है, बढ़ता है, फिर हार्ट बीट कम भी किया जाता है, हार्ट बीट कम भी किया जाता है, तो ये सब ऑटोमेटिक होता है। तो इसीलिए है ना, इसीलिए सारा का सारा जो भी इनवॉलेंट्री एक्शन होता है अगर वो बढ़ गया है तो उसको कम भी करने के लिए हमारे पास मैकेनिज्म होना चाहिए। तो इसीलिए जो ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम है, ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम जो है ये दो डिविजन्स में डिवाइडेड है। क्या क्या? सिंपैथेटिक न्यूरल सिस्टम और पैरा सिंपैथेटिक न्यूरल सिस्टम। कौन बताएगा कि हार्ट रेट को इन दोनों में से कौन बढ़ाता है और कम कौन करता है? पैरासिम्पैथेटिक। तो यहाँ से एक चीज तो क्लियर हो गया कि heart rate is involuntary action, heart rate को कम ज्यादा करना एक इनवॉलेंट्री एक्शन है। समझ आ रहा बात? तो हार्ट रेट को ये बढ़ा रहा है और हार्ट रेट को ये कम कर रहा है। इसीलिए ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम जो रहता है इसका दो पार्ट होता है, एक अगर कोई चीज को बढ़ा रहा है तो दूसरा उसको कम करेगा, बट जरूरी नहीं है कि हमेशा हर चीज को ये बढ़ाए, कुछ चीजों को ये कम भी करता है और ये कुछ चीजों को बढ़ाता भी है। समझ आ रहा है? इसका काफी बड़ा लिस्ट है, ठीक है, बट यहाँ पर आपके काम का नहीं है, इसको बाद में देखेंगे। तो आते हैं न्यूरॉन। तो न्यूरॉन क्या है? It is a structural and functional unit of nervous system, ठीक है। न्यूरॉन की अगर हम बात करें तो ये <clears throat> कुछ बेसिक स्ट्रक्चर से बनता है, that is cell body and cell processes. अब न्यूरॉन क्या है? एक स्ट्रक्चर है या सेल है? जैसे हम लोगों ने देखा था नेफ्रॉन, नेफ्रॉन एक सेल है किडनी का या एक स्ट्रक्चर है? स्ट्रक्चर है। और न्यूरॉन Neuron एक सेल है, ठीक है। तो न्यूरॉन एक सेल है, ध्यान रखेंगे, इट इज अ सेल, सबसे पहली बात, ठीक है। तो सेल अगर होगा तो भाई सेल का मेम्ब्रेन होगा, न्यूक्लियस होगा, सेल ऑर्गेनेले होने चाहिए, ठीक है। तो ये जो न्यूरॉन होता है इसमें दो टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं। पहला सेल बॉडी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइटॉन, और दूसरा सेल प्रोसेसेस। दो टाइप का सेल प्रोसेसेस आपको मिलेगा, एक आपको मिलेगा डेंड्राइट्स और दूसरा एक्सॉन, ठीक है। डेंड्राइट्स बोला मैंने क्योंकि डेंड्राइट एक से ज्यादा होते हैं, ठीक है। साइटॉन नॉट साइटॉन्स, क्योंकि साइटॉन एक सेल में एक ही होगा। एक्सॉन जनरली एक होता है, बट कई बार एक्सॉन के ब्रांचेस होते हैं, ठीक है, वो आपको सीएनएस में मिलते हैं जनरली, ब्रेन वाले पार्ट में, ठीक है। चलो तो इसका एक छोटा सा डायग्राम देखते हैं, फिर उसके बाद सारी चीजें आगे बढ़ेंगे, उसी से समझ आएगा। तो ये क्या है बेटा, डेंड्राइट्स, और ये क्या है, साइटॉन, ठीक है। और यहां से लेकर के यहां तक क्या है, एक्सॉन, और ये क्या है, ये अलग से जो ब्रांचेस है, दे आर एक्सॉन टर्मिनल्स, और क्या बोल सकते हैं अपन, टीलोडेंड्रियॉन्स भी बोलते हैं। चलो अब इधर ध्यान देंगे, व्हाट इज डेंड्राइट्स। डेंड्राइट क्या होता है, ये जो हमारा साइटॉन का जो सेल मेम्ब्रेन है इसी का एक आउटग्रोथ है, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन का ही एक आउटग्रोथ है, ठीक है। तो इसको अपन मैं एक छोटा सा बना रहा हूं यहां पर डेंड्राइट ऐसा। एक्चुअल में ये बहुत ही माइक्रोस्कोपिक होता है, इसलिए ऐसा लगता है कि ऐसे कुछ उसमें, अ, बस ऐसा हेयर लाइक आउटग्रोथ है, ऐसा नहीं है, ये सेल मेम्ब्रेन का ही एक आउटग्रोथ होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ से सेल मेम्ब्रेन ऐसा कंटिन्यू हो गया है, है ना। तो ये डेंड्राइट है। तो इसका ये भी मतलब होता है कि इसमें जो मटेरियल होगा कहाँ पर, साइटॉन में, वो मटेरियल वहाँ पर जा सकता है साइटोप्लाज्म के थ्रू, क्योंकि इसका साइटोप्लाज्म इसका साइटोप्लाज्म कनेक्टेड होता है। क्यों कनेक्टेड होता है? क्योंकि ये आउटग्रोथ है। जैसे भाई ये साइटॉन है, जैसे फॉर एग्जांपल एक छोटा सा बना के दिखा रहा हूँ मैं, ये साइटॉन है, तो ये साइटॉन का ऐसा, ये ऐसा, आप देख सकते हो यहाँ पर एक छोटा सा रास्ता बना हुआ है वहाँ जाने के लिए, ठीक है। चलो, तो साइटॉन और डेंड्राइट, साइटॉन में ही आपको न्यूक्लियस मिलेगा, ठीक, और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर मिलता है, क्या? Nissl's granule, Nissl's granule, Nissl's granules जो होता है ये कई बार NEET में पूछा जा चुका है कि कहाँ पर मौजूद होता है और उसका क्या काम होता है। बस दो ही काम, दो ही फंक्शन इसका आता है भैया, दो टाइप के क्वेश्चन कि निसल्स ग्रेन्यूल कहाँ पाए जाते हैं, पहला कहाँ पाए जाते हैं? नहीं बेटा, साइटॉन और डेंड्राइट्स। इसीलिए मैंने आपको ये बताया कि साइटोप्लाज्म में जो भी होगा वो डेंड्राइट में भी जाएगा, समझ आ रहा है? तो इसीलिए ये वाला स्ट्रक्चर बनाया हूं, ये दिख रहा है, ये साइटोप्लाज्म यहाँ भी है। तो निसल्स ग्रेन्यूल आपको कहाँ मिलेगा? साइटॉन और डेंड्राइट्स। ये क्वेश्चन कई बार आया है NEET में, ध्यान रखना है आपको, ठीक। पहला। दूसरा, निसल्स ग्रेन्यूल का फंक्शन क्या है? It is the site of protein synthesis, खत्म। It is the site of protein synthesis, site of protein synthesis, ठीक है। तो इन दोनों में आपको क्या मिलेगा? निसल्स ग्रेन्यूल, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। तीसरा, जनरली प्रोटीन सिंथेसिस हमारे सेल में कौन करता है? कौन सा ऑर्गेनेल है? राइबोसोम। राइबोसोम बेटा वो एक कंपोनेंट है प्रोटीन सिंथेसिस के में जो यूज होता है, वो एक कंपोनेंट है, समझ आ रहा है? जहाँ पर अमीनो एसिड्स जो रहते हैं यहाँ बॉन्डिंग होगा उसी के अंदर, लेकिन एक्चुअल में इसकी जो प्रोसेसिंग होती है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के थ्रू होती है, ठीक है। प्रोटीन सिंथेसिस जो प्रोसेसिंग होता है ना प्रोटीन का, ठीक है, वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंप्लीट करता है प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस को कि किस टाइप का स्ट्रक्चर बनाना है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के हाथ में होता है। सिर्फ अमीनो एसिड की चेन से कोई भी फंक्शनल प्रोटीन नहीं बनता, ठीक है।
तो इसीलिए निसल्स ग्रेन्यूल जो होता है, अगर ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प कर रहा है, है ना, तो निसल्स ग्रेन्यूल एक अलग टाइप का स्ट्रक्चर है, अलग टाइप का स्ट्रक्चर है, हम लोगों ने और इसको कहीं नहीं पढ़ा है, किसी भी सेल में आप नहीं देखोगे सिवाय यहाँ के, है ना। इसीलिए निसल्स ग्रेन्यूल जो रहता है किसी ना किसी से तो बना होगा, क्योंकि हमेशा एक नॉर्मल सेल बनता है और उस नॉर्मल सेल में नॉर्मल चीजों से ही सारी मॉडिफाइड चीजें बनती हैं। तो Nissl's granule is a modified endoplasmic reticulum. समझ आ रहा बात? तो ध्यान रखेंगे निसल्स ग्रेन्यूल एक्चुअल में क्या होता है, they are modified endoplasmic reticulum. लिख लीजिएगा, ठीक है। अब साइटॉन से ये जो हिस्सा है, इससे दूसरा क्वेश्चन जो आता है कि ये एक नॉर्मल टाइप का सेल है जो थोड़ा सा शेप अलग है, कुछ फंक्शन अलग है इसका। नॉर्मल सेल जो रहता है वो कभी भी करंट ट्रांसफर नहीं करता, बट ये करता है, है ना। तो इसमें सारे के सारे सेल ऑर्गेनेले होते हैं, एक को छोड़ के। क्या कौन सा नहीं होता? एब्सेंस ऑफ सेंट्रियोल। ये भी क्वेश्चन आता है बेटा NEET में कई बार, एब्सेंस ऑफ सेंट्रियोल। सारे के सारे सेल ऑर्गेनेले पाए जाएँगे एक को छोड़ के, that is centriole. Centriole का क्या काम होता है बेटा? हाँ, क्या काम करता है सेंट्रियोल? Cell division. अगर सेंट्रियोल नहीं होगा तो क्या होगा? अगर सेंट्रियोल नहीं होगा तो क्या होगा? सेल डिवाइड नहीं होगा। समझ आया? ठीक है। इसके अलावा एक और सेल होता है हमारी बॉडी में जिसमें सेंट्रियोल नहीं पाया जाता। हाँ बेटा, हाँ बोलो। नेफ्रॉन, नेफ्रॉन सेल नहीं है बेटा हमारी बॉडी का। बोलो। हाँ आरबीसी, आरबीसी में तो कुछ भी नहीं पाया जाता है। मतलब एक ऐसा सेल जिसमें बाकी सेल ऑर्गेनेले होंगे बट सेंट्रियोल नहीं होगा, जैसे कि इसमें है। आरबीसी में तो कुछ भी नहीं होता। और egg cell, human egg cell में सेंट्रियोल नहीं पाया जाता। अगर होता अगर होता तो मेल की जरूरत ही नहीं पड़ती, समझ आ रहा है? और कुछ अलग ही टाइप का ह्यूमन बनता। मेल की जरूरत नहीं पड़ती ना, क्योंकि मेल स्पर्म क्या करता है, दो ही चीज ट्रांसफर करता है ह्यूमन स्पर्म एग में, क्या? पहला न्यूक्लियस, दूसरा सेंट्रियोल, दो ही चीज जाता है बस ह्यूमन स्पर्म से, मतलब दो ही काम की चीजें रहती, बाकी तो स्पर्म से बहुत ज्यादा क्वांटिटी में साइटोप्लाज्म और बाकी सेल ऑर्गेनेल एग के पास ऑलरेडी होता है, समझ आ रहा है? ह्यूमन स्पर्म जो रहता है वो ह्यूमन, अ, एग के सामने बहुत छोटा है, उसका अस्तित्व बहुत छोटा है, समझ आ रहा है? चलो क्लियर है बेटा। तो दो क्वेश्चन देख लिए हम लोग इसमें से, एक तो एब्सेंस ऑफ सेंट्रियोल जिसके कारण न्यूरल सेल जो होते हैं उसमें पावर ऑफ सेल डिवीजन नहीं होता है, समझ आ रहा है बात? ये रिपेयर कर सकता है अपने आप को, लेकिन सेल डिवाइड नहीं होता है जनरली, समझ आ रहा है बात? क्लियर है? चलो देन उसके बाद आते हैं एक्सॉन। एक्सॉन का जो सेल मेम्ब्रेन होता है इसको बोलते हैं क्या? एक्सोलेमा, एक्सोलेमा। इसके अंदर आपको क्या मिलेगा? Cytoplasm of axon is axoplasm. Axoplasm क्या है? Cytoplasm of axon. और एक्सोलेमा क्या है? Cell membrane of axon. Clear है? अब इसके ऊपर एक अलग टाइप का एक सेलुलर स्ट्रक्चर होता है। ये क्या है? माइलिन शीथ नहीं है बेटा, क्या है ये? Schwann cell. क्या है ये? Schwann cell. ऐसा लग रहा है किसी चाइनीज वाइनीज ने रखा है नाम, शेजवान टाइप का ऐसा, ठीक है। श्वान सेल, श्वान सेल। तो दो श्वान सेल के बीच में कुछ स्पेस होता है, उसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं इसको? नोड ऑफ रणवीर कपूर वाला कि रण, रणबीर कपूर वाला कि रणवीर सिंह वाला? दोनों नहीं, रणवीर है। अब कोई अगर फैमिली में घर में बच्चा पैदा हो तो आप लोग बोलना कि इसका नाम ये रखो, रणवीर। <laughs> ठीक है, एक रणबीर हो गया, एक रणवीर हो गया, और ये थोड़ा अलग है रणवीर। कोई अगर आपसे पूछे ना, कोई आपसे पूछे कि सजेशन दे तो बहन, जनरली गर्ल्स लोग से पूछते हैं, देना और बहन सजेशन तो दो, थोड़ा सा नाम वाम आर से रखो, रणवीर, स्पेलिंग लिख के दो। हाँ, इंटरनेट पे भी नहीं मिलेगा। क्यों?
इसका मीनिंग नहीं मालूम है, समझ आ रहा बात, क्योंकि ये कुछ नाम है, किसी स्ट्रक्चर का नाम है, ठीक है। तो नोड ऑफ रनवियर। चलो अब ये जो श्वान सेल है इसका क्या काम है? Secrete myelin sheath, myelin sheath, secrete myelin sheath. What is myelin sheath? अब इधर देखो बेटा ध्यान से, इधर देखो मेरे तरफ, माइलिन शीथ क्या होगा भाई? ये जो सेल है ना, ये जो सेल है यहाँ पर ऐसे माइलिन शीथ बना रहा है, ये देखो ये माइलिन शीथ बना रहा है, ये माइलिन शीथ बना रहा है। लेकिन अगर आप देखोगे ध्यान से, थोड़ा सा इसको अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो अगर आप देखोगे तो माइलिन शीथ यहां से बना है ना, ये देखो ये सेल के नीचे बना है माइलिन शीथ, ये सेल के नीचे बना है माइलिन शीथ, है ना। लेकिन दो सेल माइलिन शीथ बना रहे हैं, दोनों सेल के बीच में कुछ स्पेस, ऐसा स्पेस है जहां माइलिन शीथ नहीं है, क्योंकि वो दो सेल के बीच का स्पेस है। समझ आ रहा बात? ठीक है। तो माइलिन शीथ क्या करता है कि जनरली अगर आप देखोगे तो इले-, जो चार्ज का मूवमेंट होता है उसी से करंट का फ्लो होता है, आपको मालूम है, है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ते होगे, चार्ज के मूवमेंट से करंट का फ्लो होता है, है ना, होता है ना ऐसा, देखे हो ना, है ना। तो यहां पर जब चार्ज का मूवमेंट होता है, चार्ज का जब फ्लो होता है, तो चार्ज का लीकेज ना हो, इसीलिए ये माइलिन शीथ होता है, इंसुलेटर के जैसे। जैसे जो वायर होते हैं, आपको मालूम है ना, जितने भी वायर आप घर में देखोगे ऑल आर इंसुलेटेड, समझ आया, ऑल आर इंसुलेटेड। ऊपर में देखो ना बेटा, थोड़ा सा कुछ रबर टाइप का मटेरियल होता है उसके ऊपर, वो क्या है, इंसुलेटर का काम करता है, शॉर्ट सर्किट से बचाएगा, लीकेज से बचाएगा, ताकि फास्ट जाए। और बहुत सारे वायर एक साथ रहेंगे तो शॉर्ट सर्किट भी ना हो, इंसुलेशन रहे एक दूसरे के बीच में, समझ आ रहा है। वैसे ही, वैसे ही ठीक यहां पर भी इंसुलेटर का काम करता है। क्लियर है बात इतना? हम्म। तो माइलिन शीथ का क्या काम है भैया? Act as insulator to prevent क्या? लीकेज। चलो हो गया।
अब इसका तीसरे हिस्से में आते हैं। तो यहाँ पर, अ, जनरली जो क्वेश्चन आता है दो, दो चीजों पे आता है, एक श्वान सेल पे आता है और एक माइलिन शीथ पे आता है। और ऐसी जगह जहाँ पर श्वान सेल नहीं होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नोड ऑफ रणवीर। ये तीन क्वेश्चन बस, सब सिंपल सिंपल है बेटा, कोई ज्यादा टफ नहीं है। फिर भी मैं जीरो लेवल से ही बता रहा हूँ, आप सबको पता है ये सारी चीजें, है ना, सब पढ़ चुके हो पहले, ऐसा मैं सोचता हूँ हमेशा, बट होता नहीं है। चलो अब ये क्या है बेटा हमारा, एक्सॉन टर्मिनल्स, ठीक है, और टीलोडेंड्रियॉन्स। टीलोडेंड्रियॉन्स या एक्सॉन टर्मिनल में आपको कुछ ऐसे वेसिकल्स मिलेंगे। अच्छा, इस सेल में माइटोकॉन्ड्रिया होगा कि नहीं होगा? होगा कि नहीं होगा? होगा, क्योंकि बिना माइटोकॉन्ड्रिया के सेल एनर्जी कैसे बनाएगा, ठीक है। चलो, तो ये जो एक्सॉन टर्मिनल्स है इसमें माइटोकॉन्ड्रिया की क्वांटिटी सबसे ज्यादा होती है। Quantity of mitochondria is high due to synthesis of acetylcholine और न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है। न्यूरोट्रांसमीटर बनाने के लिए ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, इसीलिए एसीएच बनाने के लिए, that is neurotransmitter बनाने के लिए यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, दैट इज एक्सॉन टर्मिनल्स में। क्लियर है बात? तो एक्सॉन टर्मिनल का क्या काम है, इधर ध्यान से देखेंगे मैं, क्योंकि पूरा एरो एरो हो रहा है इधर। इधर देखो बेटा, ये कुछ आपको मैं एरो करके दिखा रहा हूं। ये क्या है बेटा, इट इज साइनेप्टिक वेसिकल, या इसको साइनेप्टिक वर्ड अभी यूज मत करो, एसीएच वेसिकल्स, एसीएच वेसिकल्स। तो ये एसीएच वेसिकल्स ये ऐसा है, ठीक है। इस एसीएच वेसिकल में क्या भरा हुआ होगा, एसीएच, और क्या बोलते हैं इसको, एसिटिल कॉलिन, एसिटिल कॉलिन। और एसीएच क्या होता है बेटा, इट इज न्यूरो ट्रांसमीटर, न्यूरोट्रांसमीटर। चलो हो गया।
अब ये जो न्यूरोट्रांसमीटर है इसका क्या काम है? ये सिग्नल कहीं ना कहीं तो देगा, ये मैं बता चुका हूँ। चलिए इधर देखेंगे तो यहाँ पर क्या है बेटा, एसीएच भरा हुआ है, ये एक न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल है, ये यहाँ से ऐसा निकलेगा तो एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से ऐसा जुड़ा हुआ रहता है। एक्चुअल में वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ नहीं रहता, एक दूसरे के करीब रहता है, है ना। तो दो न्यूरॉन हमेशा एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं एक स्पेस के थ्रू। उस स्पेस को क्या बोलते हैं? साइनेप्स। अब साइनेप्स यहाँ तक दो टाइप का स्पेलिंग आता है, ठीक है, साइनेप्सिस और साइनेप्सेस। देखो मत बुक को, कौन सा आएगा, ऊपर वाला कि नीचे वाला? कौन सा आएगा? साइनेप्सिस ऊपर कि नीचे? नीचे वाला। तो ऊपर वाला कहाँ आएगा? ऊपर वाला कहाँ आएगा बता बेटा, ऊपर वाला कहाँ आएगा? हाँ है, मियोसिस में आएगा, सेल डिवीजन के समय जब दो सिस्टर क्रोमेटिड्स आसपास आते हैं, दो सिस्टर क्रोमेटिड्स, समझ आ रहा है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं? Synapsis, S I S, synapsis. Synaptinemal complex बनता है, पैकेटिन स्टेज याद आ रहा है, ठीक है। तो पहले साइनेप्सिस होगा, फिर क्रॉसिंग ओवर होगा, साइनेप्टिनिमल कॉम्प्लेक्स ब्रेक होगा। ये आपका मियोसिस फर्स्ट का प्रोफेस वन में सारा स्टेज देखा जाता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? साइनेप्सिस। ये कौन सा है?
सैनेप्सिस, ये क्या है? सैनेप्सिस, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। चलिए देन उसके बाद तो न्यूरॉन हमेशा जो टर्मिनल होता है वो दो जगह जाके टर्मिनेट होता है। जो एक्सॉन टर्मिनल है ये दो जगह जाके टर्मिनेट होता है, या तो वो न्यूरॉन नेक्स्ट न्यूरॉन में टर्मिनेट होगा या तो वो मसल्स में टर्मिनेट होगा। समझ आ रहा बात? तो यहाँ पर हम बना देते हैं मसल्स, ऐसा, समझ आ रहा है? ठीक है, तो ये क्या है? मसल्स। तो अगर न्यूरॉन और मसल्स के बीच में स्पेस होगा कि नहीं होगा? होगा, क्योंकि न्यूरॉन कभी भी जुड़ता नहीं है। समझ आ रहा है बात? हमारे बॉडी की बात कर रहा हूं मैं, दूसरों की बॉडी की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो ये जो स्पेस होता है इसको क्या बोलते हैं? न्यूरो मस्कुलर जंक्शन। ये हम लोगों ने कहाँ देखा है? स्केलेटल सिस्टम में देखा था, मसल्स में, ठीक है। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को हमारा एंटीबॉडी जब डिस्ट्रॉय कर देता है तो वो कौन सा डिसीज कहलाता है? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को जब हमारा ही एंटीबॉडी डिस्ट्रॉय कर देता है, मतलब ये यहाँ पर जो क्या लगे रहते हैं बेटा? रिसेप्टार्स। तो मसल रिसेप्टार को जब हमारा एंटीबॉडी डिस्ट्रॉय करता है, है ना, एनएमजे में, तो उस बीमारी को क्या बोलते हैं? हाँ, muscular dystrophy. It is a example of auto immune disorder. हाँ, क्या बोले? नहीं सुनाई दिया, बताओ। मतलब पूरा दिवाली मनाए हो आप लोग पूरे तरीके से, खूब मजे किए हैं, पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं किए। माइस्थीनिया ग्रेविस याद आ रहा है? Myasthenia gravis is a auto immune disorder, और जो आप मस्कुलर डिस्ट्रॉफी बोल रहे हो, दे आर जेनेटिक डिसऑर्डर। ये सारे क्वेश्चन आते हैं, बहुत बहुत आता है, बहुत बार आ चुका है NEET में। चलो, तो न्यूरॉन जो रहता है वो दो जगह टर्मिनेट होता है, एक तो नेक्स्ट न्यूरॉन से पहले और दूसरा मसल से पहले, दो ही जगह ऐसे सप्लाई करेगा सिग्नल को। समझ आ रहा बात? या तो न्यूरॉन को देगा सिग्नल या तो मसल्स को देगा, और तीसरा किसी को नहीं देगा। तो ये तीनों दोनों चीजें मैंने बता दिया है। एक तो हमारा साइनेप्सिस बना, that is neuro neuronal junction, और दूसरा न्यूरो मस्कुलर जंक्शन। तो ये neuro neuronal junction is synapsis, और एक होता है हमारा neuromuscular junction, that is NMJ. Short में कभी-कभी एनएमजे भी बोलते हैं इसको। क्लियर है इतना?
चलो, तो जो भी सिग्नल जा रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल ये BRAIN है, है ना, इधर ध्यान दो, जैसे फॉर एग्जांपल ये BRAIN है, तो BRAIN से जो न्यूरॉन्स के थ्रू जो सिग्नल जा रहा है, इसमें बहुत सारे NEURON हो सकते हैं, है ना, और मसल्स तक जो सिग्नल जा रहा है, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर भी आपको क्या मिलेगा, एसीएच, एसीएच केमिकल। तो ये जो ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्स हो रहा है, ये जो ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्स हो रहा है, ये किस टाइप का है, इलेक्ट्रिकल है कि केमिकल है? हाँ, केमिकल है, दोनों है बेटा। यहां से जाएगा इलेक्ट्रिकल, पूरे NEURON में कौन सा सिग्नल पास होता है, इलेक्ट्रिकल। कहां से? यहां से यहां तक पूरा इलेक्ट्रिकल सिग्नल है। देन एक NEURON से दूसरे में ये एसीएच क्या है, इट इज अ केमिकल। मैंने अभी तो लिखा था acetylcholine is a neurotransmitter chemical. तो ये केमिकल से फिर सिग्नल दूसरे NEURON में या फिर मसल्स में सप्लाई हो रहा है। तो इसीलिए जो इंपल्स होता है, इंपल्स जो होता है या जो सिग्नल होता है, ठीक है, ह्यूमंस में, वो किस टाइप का होता है, इलेक्ट्रोकेमिकल। ध्यान रखेंगे, क्लियर है इतना? ठीक है। बहुत सारे इन्वर्टिब्रेट्स में आपको इलेक्ट्रिकल सिग्नल मिलेगा, मतलब, अ, जो NEURON है वो एंड टू एंड कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से। चलो क्लियर हो गया। देन नेक्स्ट देखेंगे टाइप्स ऑफ NEURON। ये मैं बहुत सिंपल और बेसिक चीजें बता रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन इसमें से बहुत आता है, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आता है जिसको अपन ध्यान नहीं देते हैं, अपन एकदम बड़ी बड़ी चीजें पढ़ लेते हैं, फंक्शन ऑफ BRAIN, ये वो सिंपल सिंपल चीजों से बहुत क्वेश्चन आता है आजकल। टाइप्स ऑफ NEURON लिखेंगे on the basis of, on the basis of number of axon and dendrites, on the basis of number of dendrites and axons.
Multipolar neuron. हाँ, बाकी बताते जाओ आप लोग। दूसरा बाइपोलर न्यूरॉन, तीसरा यूनिपोलर न्यूरॉन। एक सूडो यूनिपोलर भी होता है बट आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। मल्टीपोलर न्यूरॉन में क्या होगा बेटा? एक एक्सॉन, सभी जगह एक एक्सॉन, एक एक्सॉन एंड मैनी डेंड्राइट्स। बाइपोलर में एक एक्सॉन एंड एक डेंड्राइट्स, और यूनिपोलर में एक एक्सॉन। तो एक्सॉन तो होगा, बाकी सारा का सारा डिफरेंस किसके कारण है? डेंड्राइट्स के कारण है। तो कैसे होता है? जैसे अभी हम लोग जो देखे डायग्राम है ना, बता बेटा वो इन तीनों में से कौन सा टाइप का न्यूरॉन का था? मल्टीपोलर न्यूरॉन का डायग्राम अभी हम लोगों ने देखा है ना। तो ये छोटा सा अपन बनाते हैं डायग्राम, ये ऐसा और ये ऐसा, ठीक है। इसका अगर हम बनाएँगे तो कैसा होगा? ये ऐसा। इसका बनाएँगे तो कैसा होगा? ठीक है, डेंड्राइट नहीं है, गंजा है बेचारा, एक भी बाल नहीं है इस पे, एक इस पे बहुत सारे हैं। तो जब बच्चा पैदा होता है या बच्चा पैदा नहीं होता है तो गंजा ही होता है, सर पे बाल जनरली शुरू में नहीं होता है, फिफ्थ मंथ से चालू होता है हेयर आना। तो यूनिपोलर न्यूरॉन आपको किसमें मिलेगा? एम्ब्रियोनिक स्टेज में। बाइपोलर न्यूरॉन आपको मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, रेटिना ऑफ आई। रेटिना में जो तीन लेयर होती है, रेटिना की खुद जो तीन लेयर होती है उसमें से एक लेयर में ये वाला न्यूरॉन पाया जाता है, ठीक है। पर रेटिना पढ़ेंगे तो देखेंगे रेटिना जो रहती है वो तीन लेयर से बनती है। आई तीन लेयर की बनती है और रेटिना में भी तीन लेयर होता है ना, आँखों की भी तीन लेयर होती है और रेटिना की भी तीन लेयर होती है। चलो, मल्टीपोलर न्यूरॉन कैसे मिलेगा?
है BRAIN. मोस्टली जो सेरिब्रम में जो न्यूरॉन्स होते हैं वो सब मल्टीपोलर होते हैं। हो गया? किसमें मिलेगा ये? BRAIN में, क्योंकि सेरिब्रल कॉर्टेक्स क्या होता है? It is a part of brain. Cerebrum, cerebrum का दो पार्ट होता है, एक कॉर्टेक्स और एक मेडुला। चलो हो गया। देन सेकंड लिखेंगे on the basis of, that is types of neuron on the basis of function of neuron, on the basis of function. हम न्यूरॉन्स के टाइप्स देख रहे हैं, तो ये दूसरा टाइप क्या होगा? On the basis of function. तो हम लोगों ने देखा है न्यूरॉन कितने टाइप के होते हैं फंक्शन के बेसिस पर, एक सीएनएस तक ले जाने वाले और एक सीएनएस से लाने वाले, दो ही टाइप का तो होगा। समझ आ रहा बात? On the basis of function, on the basis of function क्या क्या बेटा? एक सेंसरी न्यूरॉन और एक मोटोर न्यूरॉन। सेंसरी न्यूरॉन क्या होता है? कहां से कहां? Impulse, impulse from skin receptor organ, receptor organ to CNS, और ये impulse from CNS to CNS to effector organ, not receptor, effector organ. जहां अफेक्ट होना है उसको हम अफेक्टर ऑर्गन बोलते हैं, ठीक है। तीसरा होता है इंटर न्यूरॉन और इंटरकनेक्टिंग न्यूरॉन। इंटर न्यूरॉन या इंटरकनेक्टिंग न्यूरॉन लिखना है इसमें।
They are found in generally, they are found in CNS, they are found in CNS, ठीक है, CENTRAL NERVOUS SYSTEM में ही मिलेगा आपको और कहीं नहीं मिलेगा। Interneuron, they are neither sensory nor motor, they are neither sensory और नॉर मोटोर। एक्चुअल में हमारे जो BRAIN है स्पेशली उसमें सेंसरी और मोटोर से ज़्यादा आपको इंटरन्यूरॉन्स मिलते हैं। ये इंटरकनेक्शन बैठाने के लिए होता है, एक NEURON से दूसरे NEURON में। जैसे भाई अब सेंसरी का क्या काम है, सेंस को लेके जाना। मोटर का क्या काम है, जो भी फंक्शन है कराना है उस सिग्नल को लेके जाना BRAIN से। लेकिन आप सोचते किससे हो, मेमोरी किसमें होती है? हम जो भी चीज सोचते हैं वो सब NEURON के कारण होता है, NEURON के कलेक्शन के कारण। हमारी जो मेमोरी होती है, चीजों को हम याद करते हैं, वो भी NEURON से ही होता है। बट सेंसरी या मोटोर तो सारे इंटरन्यूरॉन्स होते हैं मैक्सिमम। समझ आ रहा है? ठीक है। हम then next types of axon लिखेंगे। पहला myelinated nerve fibre, myelinated nerve fibre, myelinated बेटा माइलिन शीथ होता है। माइलिन शीथ साइटॉन में देखे हो कि एक्सॉन में देखे हो? हाँ, तो ऑब्वियसली एक्सॉन ही माइलिनेटेड या नॉन माइलिनेटेड होगा। Myelinated nerve fibre, what is nerve? हाँ बेटा, कलेक्शन ऑफ NEURON। बेसिकली अगर देखें तो nerve is a collection of axon. Basically अगर हम एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ व्यू अगर दें आपको कि भाई होता क्या है नर्व, तो वो बेसिकली बंडल ऑफ एक्सॉन होता है। बंडल ऑफ साइटॉन जो होता है वो गैंग्लियंस होते हैं। आप लोग गैंग्लियन सुने होंगे, वो बंडल ऑफ साइटॉन होता है। समझ आ रहा बात? बॉडी के अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग होता है, सीएनएस और पीएनएस में अलग-अलग नाम लिया जाता है, बट जनरली आपको ध्यान रखना है axon is a bundle of. जैसे भाई, अ, जो अपन चोटी करते हैं, गर्ल्स मतलब अपन नहीं, गर्ल्स जो चोटी करते हैं, तो वो क्या है? बंडल ऑफ हेयर्स। वैसे ही तो चोटी वर्ड यूज करते हैं ना बेटा, चोटी, और कुछ बोलते हैं क्या इसको? वही बोलते हैं ना, है, है नहीं, वो अलग चीज है। तो जो चोटी बोलते हैं अपन, तो ये क्या है? It is a bundle of hairs. वैसे ही नर्व्स क्या है? It is a bundle of axons. समझ आया? ठीक है। तो माइलिनेटेड नर्व और नॉन माइलिनेटेड नर्व, तो माइलिनेटेड नर्व क्या होगा? माइलिनेटेड नर्व फाइबर क्या होगा? जिसमें माइलिन शीथ होगी। ठीक है, तो एग्जाम्पल लिखेंगे, माइलिनेटेड नर्व आपको कहाँ मिलेगा? Example of myelinated nerve found in cranial and spinal nerve, found in cranial and spinal nerve. Then non-myelinated nerve fiber, non-myelinated nerve fiber found in autonomic and somatic neural system. ये कहाँ मिलेगा? Cranial and spinal nerve. और ये कहाँ मिलेगा? Autonomic and somatic nerve. ठीक है, क्लियर है? एक स्टार करके नोट लिखेंगे, इंपॉर्टेंट है नोट, ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, तो उसको समझ लो। Schwann cells, Schwann cells, Schwann cells not present in CNS. Therefore, myelinogenesis, myelinogenesis Therefore myelinogenesis, myelinogenesis process, myelinogenesis process occurs with the help of, occurs with the help of therefore myelinogenesis process occurs with the help of oligodendrocytes. Oligodendrocytes. क्या इसके क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे आपको कहीं कहीं पर? तो श्वान सेल्स आपको जनरली सीएनएस में नहीं मिलेगा। और श्वान सेल हम लोगों ने देखा क्या बनाता है, माइलिन शीथ। माइलिन शीथ बनाने के प्रोसेस को ही माइलिनोजेनेसिस बोलते हैं। तो अगर सीएनएस में श्वान सेल नहीं है तो भाई CENTRAL NERVOUS SYSTEM that is brain और स्पाइनल कॉर्ड में भी तो माइलिन शीथ होगा, ठीक है। तो ये माइलिन शीथ कौन बनाएगा? ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में माइलिन शीथ का फॉर्मेशन कौन करता है? ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। सीएनएस को छोड़ के बाकी पूरा पीएनएस में आपको माइलिन शीथ कौन बना के देगा? Schwann cell. समझ आया बात? क्लियर है बात? चलिए देन नेक्स्ट और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखेंगे। आप लोगों ने व्हाइट मैटर ग्रे मैटर सुना होगा, क्या होते हैं ये? लिख लो। White matter is unmyelinated nerve fibre. White matter, sorry क्या बोला मैंने? व्हाइट मैटर बोला ना। White matter is myelinated nerve fibre. White matter is, white matter is myelinated nerve fibre and grey matter is, grey matter is unmyelinated या non myelinated nerve fibre and grey matter is non myelinated nerve fibre. ठीक है, समझ आ गया? देखो ये बहुत छोटी-छोटी चीजें आगे ना बहुत परेशान करती हैं, इसको याद रखिएगा। Myelinated nerve fibre, unmyelinated nerve fibre कहाँ होता है, क्यों होता है, क्यों इसको ग्रे मैटर बोलते हैं, क्यों व्हाइट मैटर बोलते हैं। आगे बहुत सारी चीजें आती हैं, छोटी-छोटी चीजें, तो छोटी-छोटी चीजों को अपन पहले से देख लेंगे। तो व्हाइट मैटर क्या होता है भैया? माइलिनेटेड नर्व फाइबर। माइलिनेशन के कारण ही वो व्हाइट दिखता है। और unmyelinated nerve fibre is ग्रे मैटर, ठीक है। तो ग्रे मैटर और व्हाइट मैटर आपको बहुत जगह मिलेगा। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में आपको बहुत जगह पर व्हाइट और ग्रे का मिक्सचर मिलता है। समझ आ रहा बात? ठीक है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल है, आप लोग अपने एनसीईआरटी का, अ, पेज को पलट के, अ, जो लास्ट वाला पार्ट है रिफ्लेक्स सेक्शन में देखेंगे। <laughs> रिफ्लेक्स सेक्शन वाला जो है जिसमें स्पाइनल कॉर्ड का क्रॉस सेक्शन है एनसीईआरटी में। हाँ, पेज नंबर मैं बता रहा हूँ, वही वही बेटा, हाँ, हाँ, three two, three two two, three twenty two, three twenty two, ठीक है। एनसीईआरटी का page number three twenty two, three twenty two में आप देखोगे तो ये स्पाइनल कॉर्ड है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये वाला हिस्सा क्या है? स्पाइनल कॉर्ड है। आपको कहां व्हाइट और कहां ग्रे देखने को मिल रहा है? अंदर, अंदर ग्रे, आउटर व्हाइट। तो outer white, inner grey matter आपको देखने को मिलेगा। समझ आया कि नहीं? अब अगर आ जाओ three two zero, three two zero, three two zero में आप देखो सेरिबेलम, सेरिबेलम को देख रहे हो, तो इसमें ग्रे मैटर किधर आपको लग रहा है? बाहर है कि अंदर है? बाहर है, है ना, बाहर है। स्पाइनल कॉर्ड में अंदर ग्रे है। स्पाइनल कॉर्ड का और ऊपर की तरफ जाओगे पॉन्स, उससे और ऊपर जाओगे क्या मिलेगा? एक तो आपको मेडुला ऑब्लोंगेटा मिलेगा स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर जाओगे तो, मेडुला ऑब्लोंगेटा के ऊपर पॉन्स, पॉन्स के ऊपर जाओगे तो मिड ब्रेन। तो ये पूरा मिड ब्रेन से लेकर के आपको मिलेगा pons, medulla and spinal cord, ये पूरा का पूरा इनर ग्रे आउटर व्हाइट। समझ आया? तो लिखेंगे एक नेक्स्ट नोट, आईएमपी करके लिखेंगे, outer white and inner grey, outer white and inner grey matter, outer white and inner grey matter Outer white and inner grey matter लिख लिए? Outer white inner grey matter found in कहाँ पाया जाता है? Spinal cord and brain stem. Spinal cord and brain stem. कौन बताएगा what is brain stem? Mid brain और नॉट ऑल हाइंड ब्रेन बेटा, मिड ब्रेन और पॉन्स एंड मेडुला, ठीक है। सेरिबेलम साइड हो जाता है, ठीक है, दिख रहा है डायग्राम में देखो ना, सेरिबेलम साइड हो जाता है। तो सेरिबेलम में उल्टा है, इनर वाइट आउटर ग्रे है, दिख रहा है। और जो इनर वाइट मैटर होता है उसको अगर आप देखोगे तो ऐसा लगेगा वो पेड़ के तने हैं, पेड़ के तने जैसा दिखता है। तो कुछ क्वेश्चंस आपको बुक में देखने को मिल जाएगा कि आर्बोर विटे ट्री ऑफ लाइफ किसको बोलते हैं, they are the white matter of cerebellum, ठीक है। आर्बोर विटे मतलब एक ट्री के जैसे दिखता है, इसलिए आर्बोर विटे बोलते हैं, ठीक है। आर्बोर विटे और tree of life, that is the white matter of cerebellum को बोलते हैं आर्बोर विटे। अब क्वेश्चन देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे, मतलब जो क्वेश्चन सॉल्व करेगा उसको देखने को मिलेगा, ठीक है, और जो नहीं करेगा उसको नहीं मिलेगा। मैं बहुत स्लो जा रहा हूं अभी, ठीक है, क्योंकि बहुत सिंपल सिंपल सी और बहुत ही, आ, माइनर डिटेल्स हैं ये, जो आगे चल के ना बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है ये, जब पढ़ोगे ना आगे जब आप लोग थ्योरी को। तो इनर ग्रे आउटर वाइट किसमें किसमें मिलेगा? Spinal cord and brain stem. Brain stem किससे मिलके बनता है? हाँ, that is mid brain, pons Pons and medulla. समझ आया? क्लियर है? इसके अलावा बाकी को अगर आप देखोगे तो इसके उल्टा पाया जाएगा। जैसे अगर आप सेरेब्रल कॉर्टेक्स में देखोगे, सेरेब्रल कॉर्टेक्स में अगर आप देखोगे, ठीक है, तो मतलब सेरिब्रम में अगर देखोगे तो सेरिब्रम का दो पार्ट है, आउटर कॉर्टेक्स, इनर मेडुला, ठीक है। तो कॉर्टेक्स आपको कैसे मिलेगा? आउटर ग्रे, इनर वाइट। समझ आया? ये सब आगे की चीजें हैं। चलो हो गया इतना, आईएमपी करके इसको देख लीजिएगा, है ना। देन नेक्स्ट एक एक्स्ट्रा पॉइंट लिख लो, फिर हम आगे आएँगे सिलेबस में। थोड़ा सा न्यूरोग्लिया सेल्स और ग्लियल सेल्स, ये थोड़ा सा समझने के लिए है चीजों को, आपके सिलेबस में नहीं है बट लिख लिया रहो। न्यूरोग्लिया सेल्स और ग्लियल सेल्स, तीन टाइप के सेल्स, तीन टाइप के सेल्स अपन देखेंगे। This are supporting cells, this are supporting cells which form a packing substance around neurons. These are packing cells, sorry, supporting cells. These are supporting cells which forms, which forms packing substance, packing substance around neurons, <clears throat> around neurons. <clears throat> ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमारा जो NERVOUS SYSTEM है उसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ न्यूरॉन ही है, उसके अलावा भी दूसरे सेल्स होते हैं जो न्यूरॉन्स को सपोर्ट करेंगे या NERVOUS SYSTEM को सपोर्ट करेंगे और पैकिंग मटेरियल के रूप में काम करेंगे। तो लिखेंगे एक एक करके। पहला एस्ट्रोसाइट, एस्ट्रो ये स्टार के जैसा दिखता है इसलिए एस्ट्रोसाइट नाम दिया गया है। एस्ट्रो स्टार के जैसे दिखता है, एस्ट्रोलॉजिस्ट होते हैं ना, एस्ट्रोनॉमिक्स क्या क्या होता है, एस्ट्रो वर्ड जो रहता है वो स्पेस अंतरिक्ष से रिलेटेड होता है, स्टार शेप्ड होता है इसलिए एस्ट्रोसाइट। <clears throat> लिखेंगे it is for repair mechanism, it is for repair mechanism and replace damage tissue.
हो गया। सेकंड ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। सेकंड अभी बताया था थोड़ी देर पहले, क्या काम आता है? हाँ, ओलिगोडेंड्रोसाइट्स लिखेंगे, formation and preservation of myelin sheath, formation and preservation of myelin sheath किसमें? सीएनएस या PNS? CNS. Formation and preservation of myelin sheath in CNS. Next, microgliocytes. Microgliocytes हो गया। They are scavenger cells. मालूम है स्केवेंजर? एवेंजर मत लिख देना। They are scavenger cells of CNS. समझते हो इसका मतलब क्या होगा? स्केवेंजर्स जैसे एवेंजर्स का काम होता है दुश्मनों से बचाना, वैसे ही स्केवेंजर्स सेल्स का काम होता है दुश्मनों से बचाना। हाँ, they are scavenger cells of CNS and phagocytic in nature, and phagocytic in nature. बस एवेंजर खाते नहीं है, मारते हैं सबको, बट स्केवेंजर्स खाते भी हैं, मारते भी हैं। एंड फैगोसाइटिक इन नेचर, जैसे ब्लड का फैगोसाइटिक सेल का नाम क्या है? Neutrophil and monocyte, they are phagocytic cell. वैसे ही phagocytic cell of NERVOUS SYSTEM, that is CNS, specially CNS की बात करूँगा, कौन है? माइक्रोग्लियोसाइट्स। ठीक है, तो ये मैं क्यों बता रहा हूं, ये मैं क्यों बता रहा हूं? इस-, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि भैया मैंने पहले कभी ना कभी ये भी बताया है कि हर एक टिश्यू का, हर एक ऑर्गन का खुद का फैगोसाइटिक सेल होता है। ब्लड पे हर एक डिपेंडेंट नहीं होता है, और ब्रेन तो एक, अ, बहुत ही डेलिकेट और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इसको प्रोटेक्शन की तो बहुत जरूरत होती है। तो ये जो एस्ट्रोसाइट्स होता है ये जनरली एक बैरियर भी बनाता है कि कोई भी हार्मफुल सब्सटेंस ब्रेन के अंदर घुस ना पाए। ये ब्लड ब्रेन बैरियर में बनाने में भी हेल्प करता है ताकि कोई भी सब्सटेंस ब्रेन में ना घुस पाए और ब्रेन को डैमेज ना कर सके। ब्रेन बहुत प्रोटेक्शन में रहता है, बहुत अति प्रोटेक्शन में रहता है ब्रेन। हर जगह ऐसा सेंसर लगा के रखा है कि अगर कुछ मेरे पास टॉक्सिन आया तो मेरे को मालूम होना चाहिए, अगर मेरे पास ऑक्सीजन कम आया तो मेरे को मालूम होना चाहिए, ग्लूकोज कम हो गया तो मेरे को मालूम होना चाहिए। समझ आ रहा बात? बहुत ही डरता है ये। क्यों डरता है? क्यों डरता है? क्योंकि अगर ये गया तो पूरी बॉडी गई। समझ आ रहा है? इसलिए बहुत प्रोटेक्शन देना पड़ता है ब्रेन को। इसीलिए हमारे पास ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए हेलमेट भी है, मतलब क्रेनियम, एक टफ क्रेनियम है ना हेलमेट। फिर भी अपने को ऊपर से हेलमेट लगाना पड़ता है। क्यों लगाना पड़ता है? क्योंकि हड्डी टूट सकती है। समझ आ रहा है बात, है ना? और आपको बता दूँ, एक्सीडेंट्स में सबसे ज्यादा जो डेथ होता है वो सिर्फ और सिर्फ हेड इंजरी के कारण होता है। सबसे मैक्सिमम डेथ का कारण हेड इंजरी है। अगर पैर के ऊपर कुछ गाड़ी चला गया, हाथ के ऊपर चला गया, कभी-कभी कुछ और ठक्कर टोकर लग गई अगर कुछ, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हड्डी वड्डी दो चार टूटेगा ठीक हो जाएगा। ब्रेन अगर डैमेज होता है तो बहुत मुश्किल होता है उसको ठीक करना। समझ आ रहा बात? ठीक है। मोस्ट ऑफ द डेथ, कई बार तो बेटा इंसान के शरीर पे एक खरोच नहीं होती है, सिर्फ ऐसा झटका पड़ता है जिसके कारण उसकी डेथ हो जाती है। मतलब हेड इंजरी बहुत मोस्ट कॉमन कॉज है डेथ का, है ना? किसमें? एक्सीडेंट्स में। इसीलिए गवर्नमेंट क्या बोलते हैं, एक्चुअल में गवर्नमेंट जो है वो हेलमेट पहनने के लिए प्रमोट करती है पब्लिक को, उनकी सेफ्टी के लिए। लेकिन पब्लिक को लगता है कि वो उनका एक नियम है। तो गवर्नमेंट का जो भी नियम होता है वो एक्चुअल में पब्लिक को लेकर के होता है कि भाई उनके फायदे के लिए होनी चाहिए, वो एक नियम होता है। बट यहाँ मैं जैसे देखता हूँ कई लोगों में हेलमेट रहता है लेकिन गाड़ी में ऐसे स्टैंड में हैंडल में टांग के हेलमेट चलाते हैं, ट्रैफिक पुलिस को देख के पहनते हैं, होता है। कई बार मैं जैसे पहने देखता हूँ हेलमेट तो वो लॉक नहीं रहता, हेलमेट पहन जरूर लेते हैं लेकिन यहाँ लॉक होता है ना, थ्रेड लॉक, वो नहीं रहता है। तो जैसे ही हम गिरेंगे सबसे पहले तो बेटा ऐसे हेड के बल गिरेंगे ना, तो ये फेंकाएगा, हेलमेट फेंकाएगा, हेड इंजरी होगी। या तो मत ही पहनो। अब कई लोग एक तो कटोरा जैसा हेलमेट पहन के घूमते रहते हैं, फैक्ट्री वैक्ट्री में पहनते हैं वैसा वाला। <laughs> मैं दे, देखा हूँ प्लास्टिक वाला। अरे प्लास्टिक थोड़ी ना बचाएगा, उसके प्रॉपर हेलमेट होना चाहिए। हेलमेट की बनावट ऐसे होती है कि अगर उस हेलमेट के ऊपर चक्का भी चलना चाहेगा ना तो वो उसके ऊपर नहीं चढ़ पाता, क्योंकि वो पूरा सर्कल ऐसे होता है कि वो स्किप हो जाएगा, स्लाइड हो जाएगा, फिसल जाएगा। समझ आ रहा है? उसकी बनावट ऐसे होती है, तभी तो पैसा लेते हैं। और अपन लोग क्या कई फैक्ट्री वैक्ट्री का टाइप का ऐसे कटोरा टाइप का पहन लेते हैं कई लोग, मैं देखा हूँ, उसे थोड़ी ना कुछ होगा, वो तो चकनाचूर हो जाएगा पूरा। और प्लस गिरने के बाद हेड को भी तो बचाना है, तो अंदर थर्माकोल होता है, अंदर थर्माकोल होता है, फिर उसके बाद कुशन होता है ताकि हेड को प्रोटेक्शन मिल सके। अब वो प्लास्टिक वाला हेलमेट टांग लिए गिरेंगे तो प्लास्टिक टूट के पता पड़ा हेड में ही घुस जा रहा है। <laughs> समझ आ रहा बात? तो बहुत जरूरी है, इसीलिए सेफ्टी फीचर्स। अगर थोड़ा दूर जा रहे हो, शहर के बाहर जा रहे हो, तो बिना हेलमेट के तो नहीं जाना चाहिए, खासतौर पे बच्चे लोगों को। आजकल के बच्चे लोग इस चीज़ को फॉलो नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्यों हेलमेट नहीं पहनते? बाल बिगड़ जाएगा सर, बाल बिगड़ जाएगा, है ना। चलो then next, अब आते हैं सीधा सीएनएस में। हटा दूं इसको। CENTRAL NERVOUS SYSTEM, इसमें आपको क्या मिलेगा? Brain and spinal cord. और ब्रेन बड़ा जबरदस्त है ना, जैसे अगर कोई इंसान गिरता है तो सबसे पहले वो हाथ किसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है, ऐसा, समझ आ रहा है, ऐसा उसको वो ब्रेन सिर्फ अपना बारे में सोचता है पहले। <laughs> समझ आ रहा है? ये है सिस्टम ही है, ब्रेन अपने बारे में पहले सोचता है, ठीक है। जैसे कोई गिरता है, जैसे कोई, तो सबसे पहले वो ऐसे करने की कोशिश करता है, पैर वैर को ऐसे थोड़ा ना, पैर को ऐसे बचा रहा है, वो ऐसे करता है, क्यों? हेड प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। चलो तो अब आते हैं बेटा ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। तो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड जो होता है, they are covered by membranous covering. क्या बोलते हैं उसको? MENINGES। तो अभी हम जो बात करेंगे सीधा पहले ब्रेन का, ठीक है। तो ब्रेन जो रहता है प्रोटेक्टेड बाय क्रेनियल बोन्स। कितने बोन होते हैं बेटा? मैं जैसे पूछूंगा वही बताएंगे।
बता बेटा कितना बोन होता है? हाँ क्रेनियम में आठ, ठीक है। चारों तरफ से ब्रेन को कवर्ड होता है, कवर्ड किया जाता है आठ बोन से, उसको अपन क्या बोलते हैं? क्रेनियल बोन्स और ब्रेन बॉक्स। समझ आ रहा है? तो ब्रेन जो होता है वो बनता है बेटा, brain and spinal cord is formed by neural tube, ठीक है, न्यूरल ट्यूब के थ्रू बनता है। और, अ, शुरुआत के जो दो तीन साल है, सेवेंटी एट्टी परसेंट ब्रेन बन चुका होता है दो तीन साल के बच्चे में। साढ़े पांच साल के आसपास तक आते आते ब्रेन पूरा का पूरा बन चुका होता है, ब्रेन का डेवलपमेंट हो चुका होता है। ब्रेन मैच्योर नहीं होता है, ब्रेन का डेवलपमेंट हो चुका होता है। इसीलिए, अ, बच्चों को पाँच से छः साल तक के बच्चों को मैक्सिमम जो, जो भी आप चीज़ सिखाओगे सबसे फास्ट लर्निंग होती है, क्योंकि वो ग्रोथ फेस होता है, ब्रेन का डेवलपमेंटल फेस होता है। समझ आ रहा बात? तो अभी जितने बच्चे हैं कोविड में इसलिए थोड़ा सा प्रभावित हुए हैं डेवलपमेंटल के हिसाब से, जो करवा लिया करवा लिया, नहीं करवा पाए नहीं करवा पाए, बट ऐसा नहीं है कि बाद में नहीं हो सकता, बाद में भी हो सकता है। बट पूरा का पूरा डेवलपमेंट की बात करें, मतलब ब्रेन एक पर्टिकुलर साइज अटेन कर लेता है, न्यूरॉन्स का नंबर जो बढ़ता है शुरुआत में, समझा, ब्रेन का जो साइज बढ़ रहा है, ग्रोथ हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, वो पाँच साढ़े पाँच साल तक के कंप्लीट हो चुका होता है। उस एज तक बच्चों को काफी अच्छी चीजें सिखानी चाहिए। अगर आप उनको दस भाषाएँ सिखाओगे तो दस भाषाएँ जल्दी सीख जाएँगे बच्चे। समझ आ रहा है बात? तो इसीलिए ना बचपन में जिस लैंग्वेज में बात करते हैं वो बहुत तेजी से सीखते हैं। और कई बार हम क्या करते हैं, इंग्लिश सीखना है, कब पंद्रह साल के बच्चे को इंग्लिश कोचिंग भेजें तो बहुत फ्लुएंसी नहीं आती है। क्यों नहीं आती है? क्योंकि भैया आप घर में उस लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो। आप अगर चार भाषाओं का इस्तेमाल करेंगे तो बच्चा चार भाषा भी सीख लेगा बहुत तेजी से, क्योंकि वो एक इनिशियल फेस होता है। समझ आ रहा है? ब्रेन का वेट कितना होता है करीब करीब? हाँ, फोर्टीन हंड्रेड ग्राम की किलोग्राम? ग्राम, हाँ। <laughs> तो फोर्टीन हंड्रेड ग्राम के आसपास होता है मेल में, सौ और डेढ़ सौ ग्राम कम होता है फीमेल में। ठीक है, मतलब फीमेल्स में <laughs> दिमाग कम नहीं होता है, उसका वेट कम होता है। वेट से इंटेलिजेंसी को नहीं नापा जा सकता। समझ आ रहा बात? क्योंकि हमसे ज्यादा वेट तो हाथी और ब्लू व्हेल का होगा, ब्रेन का weight, but they are not intelligent than humans. ठीक है, तो ऐसा अपन गर्ल्स को फु-, खुश करने के लिए भी बोलते हैं कि ठीक है, बट ऐसा है भी, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं फीमेल्स।
हंस क्यों रहे हो सर? हम लोग नहीं है कि हैं? हाँ है कि नहीं बेटा? आप लोग इंटेलिजेंट हो? तो हंस रहे हो मतलब डाउट है। मैं जैसे पूछूँगा इंटेलिजेंट हो, देखो ये भी हंस रही है, इंटेलिजेंट हो आप? अब ये एकदम एक्टिंग करेगी, हाँ सर <laughs> हाँ सर मैं हूँ, हाँ मैं हूँ, ठीक है। <laughs> चलो तो क्रेनियल बोन्स हो गया बेटा, कितना होगा भैया? आठ होगा। देन उसके बाद MENINGES, कितने टाइप के MENINGES होंगे? They are protected by meninges, three meninges. क्या क्या? Dura mater, arachnoid and pia mater. अब इधर देखो ड्यूरा मैटर क्या होता है, ध्यान से समझना, जो छोटा सा डायग्राम बना रहा हूं। जैसे फॉर एग्जांपल कि ये ह्यूमन ब्रेन है, ठीक है, मैं मेरे पास क्या बहुत सारा कलर है, तो इधर देखेंगे ये सेम हो जाएगा, थोड़ा डार्क लेते हैं ना। इधर देखो बेटा, ये एक कलर है जो बिल्कुल इससे चिपका हुआ है, स्पाइनल कॉर्ड से लेकर के पूरा ब्रेन दिख रहा है ना, ये व्हाइट के ऊपर ऐसा लेमिनेशन होता है ना, बस वैसा चिपका हुआ है, स्पेस नहीं होता है, है ना, कहीं कहीं स्पेस बन गया है तो अच्छा नहीं लग रहा है वो स्पेस, मैं कोशिश कर रहा हूँ स्पेस ना बने। ये देखो एकदम उससे लेमिनेशन, जैसे आप लोग अपने मार्कशीट में लेमिनेशन करवाते हो ना, ये ऐसा चिपका हुआ। तो ये क्या है, ये क्या है? पाया मैटर। ये दोनों क्या है? पाया मैटर, ठीक है। देन उसके बाद ये क्या है? एरेक्नॉइड। देन ये क्या है? ड्यूरा मैटर, ठीक है, ये ड्यूरा मैटर है। देन उसके बाद ड्यूरा मैटर से एकदम चिपका हुआ दिख रहा है ये व्हाइट कलर का, मैं कोशिश कर रहा हूं इसको एकदम चिपकाने की, बट हमारी हड्डी का कलर क्या होता है?
ये क्या है? बोन, क्रेनियल बोन है ये। समझ आ रहा है? तो ये क्या हो गया बेटा हमारा? ये बोन हो गया। बोन से चिपका हुआ क्या है? क्या चिपका हुआ है? ड्यूरा मैटर। इसलिए पहले देखा करो डायग्राम को, उसके बाद फिर मिक्स हो जाता है। बोन से एकदम चिपका हुआ क्या रहता है? Dura mater. तो ध्यान रखेंगे dura mater is non vascular, एकदम चिपका हुआ रहता है। जब ये खोपड़ी टूटती है, इधर देखो, जब क्रेनियम ब्रेक होता है तो बोन के साथ में आपको क्या मिलेगा? ड्यूरा मैटर चिपका हुआ मिलेगा हमेशा, अलग नहीं होगा वो। समझ आ रहा बात? ठीक है। Then उसके बाद आपको क्या मिलेगा? एरेक्नॉइड। एरेक्नॉइड के होने के कारण दो टाइप का स्पेस बनता है, एक आपका ड्यूरा मैटर के नीचे और एक एरेक्नॉइड के नीचे, है ना। तो ड्यूरा मैटर के नीचे होता है, इसलिए ये जो स्पेस होता है सब ड्यूरल स्पेस, ठीक है। ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे कि इसमें क्या होता है उसमें क्या होता है, क्योंकि सिलेबस में नहीं है ज्यादा डिटेल में। और ये क्या होता है? सब, सब का मतलब समझते हो ना, किसी के नीचे, एरेक्नॉइडल स्पेस। क्लियर हो गया बात? तो दो टाइप का स्पेस है, एक सबड्यूरल स्पेस और एक सब एरेक्नॉइडल स्पेस। तो एरेक्नॉइड बस किसी से अटैच नहीं होता है। क्लियर हो रहा है ना यहां से, है ना? Dura mater attached with bone, pia mater is attached with brain and spinal cord both, brain and spinal cord both, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड का भी देखो मैंने यहां तक पाया मैटर को बनाया स्पाइनल कॉर्ड तक के, इसीलिए बनाया क्योंकि ये पूरा का पूरा सीएनएस में ऐसा लेमिनेशन के जैसे चिपका हुआ रहता है। क्लियर है बात? Then arachnoid भी आपको मिलेगा, एरेक्नॉइड भी मिलेगा ऐसा, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड में, स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर। <clears throat> चलो हो गया इतना। इसमें से पाया मैटर जो रहता है ये हाईली वास्कुलर होता है, जिसमें ब्लड वेसल्स की सप्लाई ज्यादा होती है उसको हाईली वास्कुलर बोलते हैं, ठीक है। जिसको नहीं पता है लिख लिया करो, जिसमें ब्लड सप्लाई बहुत ज्यादा होती है वो they are highly vascular. और मैंने बोला कि नॉन वास्कुलर भी होता है, जैसे dura mater arachnoid non vascular है। नॉन वास्कुलर का मतलब जिसमें ब्लड सप्लाई नहीं होता, ठीक है।
चलो अब यहाँ पर जो सब एरेक्नोइडल स्पेस है, इसका बस एक चीज लिख लो। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में MENINGES के कौन-कौन से लेयर पाए जाते हैं? दोनों में कॉमन आपको मिलेगा भैया पाया मैटर और आपको एरेक्नोइड, ठीक है, ड्यूरा मैटर इधर मिला है आपको। तो ये कौन सा स्पेस है? Sub arachnoidal space. Sub arachnoidal space की एक खासियत है, it is filled with, filled with CSF, that is cerebro spinal, नाम ही है इसका सेरिब्रो मतलब ब्रेन, स्पाइनल मतलब स्पाइनल कॉर्ड, फ्लूइड, सेरिब्रो मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों में जो फ्लूइड पाया जाता है that is cerebro spinal fluid, इसलिए इसका नाम सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड है, क्योंकि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों में पाया जाता है। और सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, कहाँ पर फ्लो होता है वो? सब एरेक्नोइडल स्पेस में। क्लियर हो रहा है बात इतना? ठीक है, बस इसीलिए ये मैं स्पेस को बताया हूँ, और इसका ऐसे कुछ खास एग्जाम्पल वगैरह आपके में ऐसा पूछा नहीं जाता है, बट CSF कहाँ फ्लो होता है ये आपको आइडिया होना चाहिए बस, ठीक है। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों में फ्लो होता है। CSF इसमें पाया जाता है, CSF इसमें पाया जाता है। तो इससे एक फायदा होता है कि भैया यहाँ से भी CSF को निकाला जा सकता है। कई जो न्यूरल या ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की जो बीमारियाँ होती हैं, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उसके लिए डायग्नोसिस जो होता है वो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड से ही होता है, क्योंकि कोई भी बैक्टीरिया या, अ, वायरल इन्फेक्शन जब होता है हमारे ब्रेन में या NERVOUS SYSTEM में, तो सबसे अच्छा इन्वेस्टिगेशन जो होता है वो CSF का होता है। समझ आ रहा बात? लेकिन CSF ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में फ्लो होता है, वो भी अंदर की तरफ, लेकिन पाया जाता है बाहर की तरफ भी। क्यों? बायोन्सी क्रिएट करने के लिए। CSF का काम बायोन्सी क्रिएट करना है, शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है। ये जो स्पेस है, स्पेस में जो फ्लूइड भरा हुआ है पूरा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में, ये क्या काम कर रहा है बेटा? एक प्रकार से शॉक एब्जॉर्बर का भी काम कर रहा है। समझ आ रहा बात? और अंदर फ्लूइड फ्लो होता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दैट इज CSF। तो एक छोटा सा डायग्राम बनाऊँगा, उसके थ्रू बताऊँगा कि CSF कहाँ कहाँ पाया जाता है। ये हो गया क्या? चलो एक छोटा सा डायग्राम है।
ये डायग्राम आपके बुक में नहीं है, बट समझने के लिए इसको आपको बनाना है, ठीक है। ये हमारा लास्ट टॉपिक है आज का। चलिए, ये क्या है बेटा हमारा? सेरिब्रम। सेरिब्रम का दो पार्ट होता है। ये कैसा है? क्रॉस सेक्शन है ये ब्रेन का। देखो कैसा, जैसे फॉर एग्जांपल कि ये हमारा सेरिब्रम है, इधर देखो ये ब्रेन है और ये स्पाइनल कॉर्ड है। ये मेरा जो हाथ है ये स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है। ये ब्रेन है हमारा ऐसा, ठीक है, ये ब्रेन है और ये स्पाइनल कॉर्ड है। तो ब्रेन को जब मैं ऐसा काटूँगा, ऐसा, समझ रहे हो आप लोग, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ये ऊपर से आप ऐसा देखोगे, सामने से आप ऐसा देखोगे, ये पूरा का पूरा सेरेब्रम। जब इसको अपन ऐसे कट करेंगे, है ना, ब्रेन को, तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। जैसे फॉर एग्जांपल कि ये आप ऊपर से देख रहे हो सेरिब्रम को, ठीक है। यही अगर सामने है मान लो, तो ये कुछ इस तरीके का, ये हमारा क्या है बेटा, ये क्या है, सेरिबेलम, ठीक है, पॉन्स, मेडुला ऑब्लोंगेटा, ऐसा, ठीक है, क्लियर है। तो इसको जब हम ऐसा कट करेंगे तो ये हमारा क्रॉस सेक्शन है ब्रेन का और स्पाइनल कॉर्ड का। सीधा ब्रेन को ऐसा पकड़ के सीधा काट दिए सामने से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेरिब्रम। सेरिब्रम के अंदर आपको एक खाली स्पेस मिलेगा। आप लोगों के दिमाग के अंदर, दिमाग अंदर से खाली है, है मतलब बोल भी नहीं पा रहे हैं, है ना, और चुप भी नहीं रह पा रहे हैं, ऐसा टाइप का हो गया है, ठीक है। तो हम सभी के ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर एक खाली स्पेस होता है, समझ आ रहा बात। तो ब्रेन के अंदर जो खाली स्पेस होता है उसको बोलते हैं वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन, समझ आ रहा है, वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन। और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो खाली स्पेस होता है उसको क्या बोलते हैं, मैंने बताया आप लोगों को स्केलेटल सिस्टम में, क्या बोलते हैं उसको, न्यूरल कैनाल या सेंट्रल कैनाल, सेंट्रल कैनाल, ठीक है। तो ब्रेन के अंदर जो होता है उसको बोलते हैं वेंट्रिकल्स, और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो होता है उसको बोलते हैं सेंट्रल कैनाल, ठीक है, वेंट्रिकल्स। तो इधर देखो बेटा, सेरिब्रम का ये एक पार्ट है, सेरिब्रम का दूसरा पार्ट है, दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर होता है। सेरिब्रम जो है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर और राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर। इन दोनों देखो, जैसे ये बाहर से देख रहे हो आप लोग, बाहर से देख रहे हो सेरिब्रम को, अंदर से देखोगे तो ऐसे हॉलो रहता है, खाली जगह, और ये पूरा ऐसे अंदर से खाली है, समझ आ रहा? तो एक लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ये राइट वेंट्रिकल हो गया, समझ आ रहा बात? तो ये एक इधर एक इधर, तो इसलिए इसको लेटरल वेंट्रिकल्स बोल देते हैं, समझ आ रहा बात? क्या बोल देते हैं, लेटरल वेंट्रिकल्स। चलो देन उसके बाद हम देखेंगे ये हमारा है डायनसेफलॉन। व्हाट इज डायनसेफलॉन? ये मैं बता चुका हूं। व्हाट इज डायनसेफलॉन? डायनसेफलॉन का क्या इंपॉर्टेंस है? अरे भाई हाइपोथैलेमस डायनसेफलॉन का ही पार्ट है। Lower part of diencephalon is hypothalamus, इसलिए उसका नाम हाइपोन है। हाइपो मतलब किसी के नीचे, तो lower part of diencephalon is hypothalamus, उसके नीचे पिट्यूटरी ग्लैंड, ये बता चुका हूं। डायनसेफलॉन का पार्ट है हाइपोथैलेमस, देन उसके नीचे आपको कनेक्टेड मिलेगा पिट्यूटरी ग्लैंड, समझ आया बात? ठीक है, तो डायनसेफलॉन, तो diencephalon is a part of brain. कौन सा ब्रेन? फोर ब्रेन। चलो एक एक करके देखते जाएंगे। देन, uh, Pons, then medulla, pons and medulla. एक एक करके मैं जो लिखते जा रहा हूं उसको देखते जाएंगे। इधर देखते जाओ बेटा, पहले देखते जाओ अच्छे से फिर बनाना। दोनों लेटरल वेंट्रिकल एक नैरो कैनाल से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? फोरामेन ऑफ मोनरो और इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन, ठीक है। देन उसके बाद थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल के बीच में आपको एक एक नैरो कैनाल मिलेगा, ये वाला। मैं कहां पर लिखूं इसको, ये जो एक कैनाल मिलेगा इसको बोलते हैं आइटर ऑफ एक्वाडक्ट। चलो अब इसको ध्यान से समझते हैं, पहले देख लो ये क्या है बेटा हमारा, सेरिब्रम, ये राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ये लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ठीक है। तो दोनों सेरिब्रम में आपको क्या मिलेगा? वेंट्रिकल्स, है ना, लेफ्ट और राइट, बट इसको लेटरल वेंट्रिकल बोल देते हैं। अपने को नहीं मालूम है ना कि ये लेफ्ट है कि वो राइट है, कैसे पता चलेगा? मैं बोल दिया तो ये लेफ्ट है, है ना, ऐसे खड़े हैं तो ये लेफ्ट है, ऐसा खड़ा होऊँगा तो ये राइट हो जाएगा, इसलिए इसको क्या बोल देते हैं? Lateral ventricles. लेटरल वेंट्रिकल्स जो रहता है वो ओपन होता है और थर्ड वेंट्रिकल में जाता है। लेटरल वेंट्रिकल ओपन होता है और ये थर्ड वेंट्रिकल में जाता है, एक पतला सा कैनाल, फोरामेन ऑफ मोनरो, ठीक है। देन नेक्स्ट थर्ड वेंट्रिकल से फोर, फोर्थ वेंट्रिकल में एक नैरो कैनाल के थ्रू जाता है जिसको बोलते हैं इटर ऑफ एक्वाडक्ट और एक्वाडक्ट ऑफ सिल्वियस, ठीक है। क्लियर है इतना? ये हो गया कैनाल। देन उसके बाद ये आपको मिलेगा थर्ड वेंट्रिकल किसमें मिलेगा? डायनसेफेलॉन में। फोर्थ वेंट्रिकल आपको मिलेगा किसमें? पॉन्स एंड मेडुला के अंदर। इसका ये मतलब हुआ कि जो सेरिबेलम है उसमें आपको CSF फ्लो नहीं मिलेगा अंदर से। सेरिबेलम बिल्कुल साइड में है, समझ आ रहा बात, बिल्कुल साइड में है। इसीलिए अगर आप देखोगे तो ब्रेन स्टेम में आपको क्या नहीं मिलेगा, सेरिबेलम ब्रेन स्टेम में नहीं पाया जाता है, वो अलग कैटेगरी में आ जाता है, मतलब साइड में है वो, एक कॉमन स्टेम जैसे बोलते हैं ना, एक, एक स्ट्रेट लाइन में आपको नहीं मिलता है सेरिबेलम, इसलिए ब्रेन स्टेम में सेरिबेलम को इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। चलो देन ये जो फोर्थ वेंट्रिकल है ये कंटिन्यू हुआ किसमें भैया? सेंट्रल कैनाल में, ठीक है। तो सेंट्रल कैनाल क्या होता है? एक ऐसा स्पेस जो किसके अंदर पाया जाता है? स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, ठीक है। तो ब्रेन के अंदर जो खाली जगह होता है उसको क्या बोलते हैं? Ventricles, lateral, third and fourth ventricle. और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो कैनाल पाया जाता है, खाली स्पेस, उसको क्या बोलते हैं? Central canal. तो चाहे वो वेंट्रिकल्स हो चाहे वो सेंट्रल कैनाल हो, सभी के सभी किससे फिल्ड होता है? CSF से। समझ आ रहा बात? आपको मिलेगा CSF, CSF। समझ आया बात? ठीक है, क्लियर है? CSF is mainly formed in choroid, choroid plexus, C H O R O I D, choroid, C H O R O I D, choroid plexus, P L E X U S, plexus. Protection of brain as shock absorber. समझ गया ना?
Protection of brain as shock absorber. ठीक, जैसे हार्ट के बाहर होता है पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन में पेरिकार्डियल फ्लूइड, लंग के बाहर प्लूरल फ्लूइड, ये सब शॉक एब्जॉर्बर का काम करते हैं, किसी भी डेलिकेट ऑर्गन को प्रोटेक्ट करना है। ठीक, देन नेक्स्ट, ये तो बाहर का जो फ्लूइड हो गया सब एरेक्नॉइडल स्पेस, उसका काम हो गया शॉक एब्जॉर्बर। अंदर का जो फ्लूइड है उसका क्या काम है? उसका बहुत ज्यादा काम है। क्या लिखेंगे? It provides buoyancy to the brain, it provides buoyancy to the brain. Buoyancy समझते हो ना? ब्रेन का जो वेट है वो हमको ज्यादा फील इसी ने, इसीलिए नहीं होता है क्योंकि CSF होता है ब्रेन के अंदर। ब्रेन के अंदर सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है, एकदम क्लियर फ्लूइड होता है, है ना। प्रोटीन वगैरह रहता है, मिनरल्स होते हैं इसमें, गैसेस होते हैं इसमें, तो इसीलिए वो बायंसी देता है, ब्रेन को वेट को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। ठीक, then next, excretion of waste product. Endocrine, next, endocrine medium for the brain, endocrine medium for brain to transport hormones, endocrine medium for the brain to transport hormones to different areas of brain. Next line में लिखना, CSF is clear alkaline just like lymph. CSF is clear alkaline ना, alkaline just like lymph, but it has protein, but it has also protein. ठीक है, CSF क्या है? लिम्फ के जैसा एक है ना, अल्कलाइन फ्लूइड है, क्लियर फ्लूइड है, बट इसमें प्रोटीन होती है और बाकी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, glucose, amino acid, ion, sodium, chloride, ये सब सारा चीजें तो होंगी ही। ठीक है, चलो तो बाकी अब जो है अपन पार्ट्स ऑफ ब्रेन देखेंगे नेक्स्ट क्लास में एंड फंक्शन ऑफ ब्रेन। ठीक है।